Hello everyone, welcome to wifistudy, changing the way of learning. स्वागत है आप सभी का इंडिया के number one study channel wifistudy पे। सो गाइस, जैसा कि आप सभी को मालूम है, डेली सुबह छः बजे मंडे टू सैटरडे अपना एक इंपॉर्टेंट सेशन होता है जहां पे हम लोग कवर करते हैं कई सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो कि कई सारे इंपॉर्टेंट कंटेंट के साथ में क्वेश्चन, जो जहां पे हम लोग इंडिया के जो लीडिंग न्यूज़पेपर है वो कवर करते हैं, जैसे कि the Hindu, Indian Express, Financial Express, Jansatta, PIB, PRS। यहाँ से भी हम लोग इंपॉर्टेंट सोर्सेज जो है वो कलेक्ट करते हैं और हम लोग तीस से चालीस मिनट के अंदर एक सेशन कवर करते हैं जहाँ पे आपको पूरे देश की दुनिया की हर एक इंपॉर्टेंट नॉलेज है जो कि होती है। तो आज जैसा कि आप सभी को मालूम है, आज मंडे है, तो मंडे को हम लोग दो दिन का करंट अफेयर कवर करते हैं, यानी कि संडे के न्यूज़पेपर को भी और मंडे के न्यूज़पेपर को भी। तो हम लोग सेवनटीन्थ और एटीन्थ, ठीक है, सेवनटीन्थ और 18 april 2022 ये हम लोग आज कवर करने वाले हैं। तो सबसे पहले अगर आप इंडिया में इनमें से किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपको ये सेशन रेगुलर देखना चाहिए, आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा। सबसे पहले प्रीवियस डे के क्वेश्चंस के बारे में कवर करेंगे और उसके बाद में कोट ऑफ द डे देखेंगे, सारे के सारे न्यूज़पेपर, आज के दिन हिस्ट्री में क्या हुआ, एक फन फैक्ट, पांच वोकैबुलरी जो कि आपकी द हिंदू में से होती है ताकि आपकी डे बाय डे इंग्लिश भी इंप्रूव होती रहे, और लास्ट में कुछ क्वेश्चन है जो कि मैं आपको देने वाला हूं कि आज के कंटेंट में से कैसे यूपीएससी के अंदर सवाल है जो कि पूछे जा चुके हैं, तो हम लोग कोरिलेट करते हैं, समझ गए। जैसे कि ये क्वेश्चन है, मैंने कल आपसे पूछा था कि रिसेंटली एक नया स्पीशीज बनाना प्लांट का जो है वो आइडेंटिफाई किया गया है जिसकी ग्यारह मीटर हाइट है, समझ गए मेरी बात। तो ये कहाँ पे, अंडमान आइलैंड के ऊपर है जो कि हमें देखने को मिला। सेकंड क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा था कि आपको इन फेस्टिवल को मैच करना था, तो यहाँ पे देखिए पहला वाला बिल्कुल सही है, है ना, परबा भी बिल्कुल सही है मणिपुर में, लेकिन जो तंगता डांस है ना ये सिक्किम में नहीं होता है, ये होता है आपके, ये भी आपके मणिपुर में ही होता है। तो आपका आंसर वन और टू बिल्कुल सही हो जाएगा, यानी कि बी आंसर हो जाएगा। थर्ड क्वेश्चन था कि फंडामेंटल राइट्स के अलावा कहाँ पर ह्यूमन राइट्स के बारे में बात करी गई है। तो देखो प्रिंस, हमारे जो प्रेम्बल है उसमें भी बात करी गई है इक्वालिटी के बारे में, तो ये भी ज़रूरी है। डीपीएसपी में भी कवर किया हुआ है, है ना, कि सबको बराबर इक्वलिटी होनी चाहिए, मैन वुमेन को रिसोर्सेज का इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए, और ड्यूटीज़ के अंदर भी ये बात बोली गई है। तो यानी कि डी आपका यहाँ पे बिल्कुल सही जवाब होगा। ये भी यूपीएससी में सवाल आ चुका है पहले। ये देखिए दो हज़ार अट्ठारह के अंदर सवाल आया था, जो कि मैंने आपको कुछ दिन पहले शायद इसका आंसर गलत हो गया था हमसे, है ना। तो terminal high altitude area defence के बारे में पूछा था, तो ये क्या है, एक अमेरिकन एंटी मिसाइल सिस्टम है, समझ गए मेरी बात, ठीक है, एंटी मिसाइल सिस्टम है। ये दो हज़ार अट्ठारह के अंदर सवाल आया था, तो मैंने आपको इसको करेक्ट करवा दिया है। चलिए आगे बात करते हैं। अगर आपको इंडिया में किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन करनी है तो आप इंडिया के टॉप एजुकेटर से पढ़ सकते हैं अनअकैडमी पे सब्सक्रिप्शन लेकर। रेफरल कोड आपको बी एच यू टेन लगाना पड़ेगा या फिर भुवनेश टेन है जो कि लगाना पड़ेगा। आपको UPSC, PCS, defence, banking, SSC, है ना, सभी एग्जाम के अंदर आपको हंड्रेड परसेंट बेनिफिट मिलेगा। आपको ऐप डाउनलोड करनी है, मोबाइल नंबर डालने हैं, यहाँ पे अपना जो भी एग्जाम है, चाहे आपका कोई यूपीएससी है, ssc है, आईआईटी है, कोई नीट का है, है ना, कोई गेट है, कोई भी एग्जाम है उसके बाद में प्लस पे जाइए, गेट सब्सक्रिप्शन पे 12 या 24 मंथ पे यहाँ पे नीचे की तरफ डालिए बी एच यू टेन, ठीक है, और आपको सब्सक्रिप्शन जो है वो मिल जाएगा। इसके अलावा आप जीके का फाउंडेशन बैच भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पे आपको इंडिया के सारे जितने भी टॉप एजुकेटर्स हैं ssc कैटेगरी में वो भी मिलेंगे, मैथ रीजनिंग के, और मेरी भी क्लासेस आपको सारे सब्जेक्ट की मिलेगी। साथ में अगर आप जॉब करते हैं, अगर आपको कोई फ्रेंड जॉब करता है तो आप उन्हें ज़रूर बताइएगा smile for all society dot O R G के बारे में, जहाँ पे जाके आप एक बच्चे की एजुकेशन एक पिज़्ज़ा की कॉस्ट में स्पॉन्सर कर सकते हैं, उसकी फ़ी रिसीट, उसकी अटेंडेंस, प्रोग्रेस रिपोर्ट, सब कुछ आपको जो है वो अवेलेबल होती रहेगी। आज का कोट ऑफ द डे देखते हैं, जो कि मोहम्मद अली के द्वारा एक बहुत ही अमेजिंग बात है जो कि बोली गई। Every day is different and some days are better than others, but no matter how challenging the day I get up and live it. है ना, कि बहुत सारे दिन ऐसे होते हैं जो कि बहुत चैलेंजिंग होते हैं, उस दिन पढ़ने का मन नहीं कर रहा होता है, काम करने का मन नहीं कर रहा होता है, ऐसा लगता है कि यार क्या होगा मेरे भविष्य में, क्या होगा मेरा प्रेजेंट, घर वाले परेशान कर रहे हैं, सब लोग जो है वो टोंट मारते जा रहे हैं। लेकिन यकीन मानिए कि आपको डेली जो है वो एक मोटिवेशन के साथ उठना है और अपनी ज़िंदगी जीनी है। अपने आप को डे बाय डे इम्प्रूव करते चलिए कि जो पिछले साल आप थे क्या उससे बेटर वर्जन आप इस साल रहे हो कि नहीं रहे हो। आपने लास्ट ईयर जो प्रिपरेशन करी है, वो जो गलतियाँ करी हैं, इस बार आपको गलतियाँ नहीं करनी है, है ना। अगर आप थोड़ा भी स्टेप ऊपर की तरफ जा रहे हो ना, तो यकीन मानिए जो है आपको ज़िंदगी में जीने का मज़ा आ जाएगा। आप अपने आप को बहुत जो है वो डे बाय डे इम्प्रूव करते चलोगे। ठीक है गाइज, चलिए ठीक है आगे बात करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे पहले ओके द हिंदू का फ्रंट पेज जो कि आपके संडे का है। तो सबसे पहले अगर मैं संडे के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि संडे के न्यूज़पेपर में सबसे पहले तो कुछ एक बाय पोल्स हुए थे। बाय पोल का मतलब होता है कि कई एक कई जगह पे वापस से इलेक्शंस होते हैं, है ना। जैसे कि फॉर एग्जांपल कोई एमएलए की डेथ हो गई है या फिर कोई एमपी बन गया, एमपी जो है वो सेंटर में चला गया, मतलब कोई कैबिनेट मंत्री बन गया, कोई ना कोई ऐसे बहुत सारे कारण होते हैं जहाँ पे सीट खाली रह जाती है किसी एमएलए की या एमपी की, समझ गए। तो उस कंडीशन में वापस से इलेक्शन करवाए जाते हैं। तो ये वापस से हुए जहाँ पे तृणमूल बंगाल में जीत गई, कांग्रेस छत्तीसगढ़ में जीत गई, है ना। बाईपोल्स के अंदर आरजेडी ने जो है वो बिहार की सीट जीत ली। तो ये सब चार पांच सीटों के ऊपर इलेक्शन हुआ था, तो वो यहाँ पे बताया गया है। यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट इशू है जो कि कवर किया गया है चाइल्ड हेल्पलाइन नंबर के बारे में, जो कि 1098 है। ठीक है गाइज, चलिए बोर्ड पे यार क्लास अपन लेंगे ट्वेंटी फर्स्ट से। ट्वेंटी फर्स्ट को जो आपकी क्लास होगी वो वापस से बोर्ड के ऊपर होगी, है ना। चलिए हरविंदर बोल रहे हैं कि सर यूपीएससी में जनरल साइंस तो नहीं, साइंस एंड टेक आता है। बिल्कुल सही बात है, साइंस एंड टेक आता है, लेकिन जनरल साइंस आपको पढ़ना बहुत ज़रूरी है, समझ गए। वो वो जीएस का पार्ट है, जनरल स्टडीज़ का पार्ट है। ऑल राइट, आगे बात करते हैं। तो इस, इसके बारे में बात करेंगे कि जो चाइल्ड हेल्पलाइन है 1098 उसको मर्ज किया जा रहा है 112 के साथ में, तो उसके क्या इंपैक्ट है, क्यों किया जा रहा है, ये सब हम लोग बात करेंगे, इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। यहाँ पे दोस्तों काफ़ी क्लैश है जो कि दिल्ली के जहांगीरपुरी के अंदर देखने को मिले। आजकल आप देख ही रहो कि हनुमान जयंती आई थी और उससे पहले और भी एक दो जयंती आई थी। जब भी, भी ऐसी जयंती हुई है तो काफ़ी सारे क्लैशेज कई सारे स्टेट के अंदर जो है वो देखने को मिल रहे हैं। और ये आपको 2023 के जो इलेक्शंस होंगे ना तब तक आपको ये चीज़ें बढ़ती हुई नज़र आएगी, घटती हुई नज़र नहीं आएगी। ओके, जितना क्लैशेज होंगे पब्लिक के बीच में या फिर आपके रिलीजन के बीच में, उतना ही फ़ायदा पॉलिटिकल पार्टीज़ को मिलता है। तो उसका वन ऑफ द पार्ट है। आप देखने को आपको ये सब इंसिडेंट आपको फ्रिक्वेंटली देखने को मिलेंगे, है ना, फ्रिक्वेंटली। यहाँ पे देखिए छः पुलिसमैन भी इंजर हो गए और कई सारे राज्यों के अंदर ये सब देखने को मिले। यहाँ पे बात करते हैं पंजाब ने 300 unit of free electricity announce कर दी। यहाँ पे इसके बारे में बात करेंगे। यहाँ पे अक्षर पटेल को लेकर है और यहाँ पे DCGA director general of civil aviation ने जो है वो प्लान अनवील किया है ताकि फ्लाइट की सेफ्टी कैसे इंश्योर किया जा सके, उसके बारे में बताया गया। मैंने कुछ दिन पहले इसके बारे में डिस्कस भी किया था, ठीक है। तो सबसे पहले बात करेंगे चाइल्ड हेल्पलाइन को लेकर। देखिए रिसेंटली क्या हुआ है, पहले क्या हुआ करता था कि चाइल्ड लाइन हुआ करती थी एक 1098, समझ गए। पहले मैं इसके बारे में आपको थोड़ा बहुत बताता हूँ ये थी क्या। ये 24/7 एक फ्री इमरजेंसी हेल्पलाइन थी जो कि बच्चों के लिए थी। कोई भी बच्चा 18 साल से कम का, 18 साल के आसपास का भी चलेगा, वो क्या कर सकता था, कॉल कर सकता था और अपनी कोई भी प्रॉब्लम शेयर करना, कोई भी स्ट्रेस है अगर उसको, कोई भी फैमिली की प्रॉब्लम है, कोई उसको किसी भी तरह की कोई भी इशू है तो वो वहाँ पे डिस्कस किया करता था, समझ गए। चाहे वो कोई अगर वायलेंस हो रहा है वो, वो भी डिस्कस किया करता था। तो ये एक प्रोजेक्ट है जो कि जेरो बिलामुया के द्वारा Tata institute of social science Mumbai के अंदर स्टार्ट किया गया था और ये बहुत ही सक्सेसफुल वो था, ये समझ गए, एक आ, बोल सकते हो प्रोजेक्ट था। आप देख सकते हो 50 लाख कॉल है जो कि यहाँ पे आंसर करी गई। 4 लाख बच्चों को इमरजेंसी असिस्टेंस 2020-21 में दी गई और 6 कॉल सेंटर्स इन्होंने दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई और बेंगलुरु में ओपन कर रखे हैं, है ना। वर्ल्ड का बिगेस्ट इमरजेंसी हेल्पलाइन सर्विस है जो कि इसको बताया जाता है, वन ऑफ द बिगेस्ट बच्चों के लिए, है ना। नियर बाय 600 ऐसे डिस्ट्रिक्ट के अंदर जो है इसका प्रेजेंस है, नेटवर्क है, जहां से कॉल्स आया करती थी। तो ये एक पूरा स्ट्रक्चर है जो कि बना रखा था, है ना। कंट्री की ओनली डेडिकेटेड हेल्पलाइन नंबर थी जो सिर्फ बच्चों के लिए थी, जो कि चाइल्ड राइट्स के लिए थी, जो कि इमरजेंसी के अंदर असिस्टेंस है जो कि अवेलेबल करवाई जाती थी। अब यहाँ पे जो काम करने वाले लोग थे वो थे सोशल सर्विस करने वाले लोग, एनजीओज थे, है ना, जो कि काउंसलिंग किया करते थे, गाइड किया करते थे। अब गवर्नमेंट क्या प्लान कर रही है कि इसको मर्ज करने का प्लान कर रही है इमरजेंसी हेल्पलाइन 112 के साथ में। 112 इमरजेंसी हेल्पलाइन है, आप महिला भी कॉल कर सकती है, ओल्ड एज लोग भी कॉल कर सकते हैं, कोई भी कॉल कर सकते हैं। कॉल करने के बाद वो आपको ऑप्शन देते हैं, है ना, कि भाई आपको किस कैटेगरी के अंदर किस में कंप्लेन करनी है, ये सब होता है। तो यहाँ पे दोनों को मर्जर है जो कि किया जा रहा है, समझ गए मेरी बात। ये यहाँ पे अब इसके कुछ प्रोज भी हैं, उसके कुछ कॉन्स भी हैं।
सिविल सोसाइटी जो ऑर्गेनाइजेशन है उनको बहुत ही टेंशन है इस बात से कि गवर्नमेंट जो है वो मर्जर कर रही है। वात्सल्य स्कीम है, ministry of child and welfare की जो है ना, चाइल्ड एंड वुमेन डेवलपमेंट की एक स्कीम है जिसको वात्सल्य स्कीम कहते हैं, चाइल्ड प्रोटेक्शन सर्विस स्कीम है, समझ गए। तो उसके साथ में इसको मर्ज है जो कि किया जा रहा है। पहले तो क्या होता था कि डब्ल्यूसीडी मंत्रालय देखा करता था, क्योंकि चाइल्ड और वुमेन का तो डब्ल्यूसीडी देखता है। अब जब ये मर्जर हो जाएगा ना 112 के साथ में, तो फिर ये कौन देखेगा? होम मिनिस्ट्री देखेगी। फिर ये होम मिनिस्ट्री के अंडर में चले जाएगा। फिर पुलिस है, फिर ये सब जो लोग हैं, है ना, वो जो है इसको पूरी तरीके से हैंडल करेंगे। समझ गए मेरी बात? ये पूरा का पूरा मुद्दा है, ठीक है। अगर आप देखोगे 2021-22 के अंदर 50 लाख कॉल है जो कि पूरे साल में रिसीव हुई, जिसमें से 1 लाख कॉल सेक्सुअल अब्यूज़ की थी, 18,000 जो है वो मिसिंग चिल्ड्रन को लेकर थी, 1.5 लाख जो है वो इन्फॉर्मेशन रिलेटेड थी। इस तरीके की अलग अलग यहाँ पे कॉल्स है जो कि देखने को मिली। अभी क्या हुआ है कि ministry of women and child development ने है ना एक, ठीक है, 3 अम्ब्रेला योजना लॉन्च कर रखी है। एक तो है आपका सक्षम आंगनवाड़ी और पोषण, सक्षम आंगनवाड़ी जिसमें आंगनवाड़ी को थोड़ा डेवलप किया जा रहा है। पोषण अभियान के अंदर आपकी न्यूट्रिशन स्कीम है महिलाओं के लिए, बच्चों के लिए। और एक दूसरा वाला जो है ये मिशन वात्सल्य। वात्सल्य में क्या है कि चाइल्ड प्रोटेक्शन के बारे में और चाइल्ड वेलफेयर के बारे में बात करी जाती है। तो इसी के अंदर 1098 का मर्जर है जो कि किया जा रहा है इसी स्कीम के तहत। उसी प्रकार से महिलाओं के लिए मिशन शक्ति है, संभल है एक तो वन स्टॉप सेंटर है, महिला पुलिस वॉलंटियर, आपको महिला हेल्पलाइन नंबर भी है विडोज़ के लिए, है ना। वैसे ही सामर्थ करके भी है जो कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जो है वो इसी के अंडर में आता है। प्रधानमंत्री मातृत्व वंदना योजना भी इसी के अंडर आता है। तो ये इस तरीके से 3 कैटेगरी, आंगनवाड़ी, पोषण, वात्सल्य और आपके महिला मिशन शक्ति, 3 कैटेगरी के अंदर डब्ल्यूसीडी मंत्रालय की स्कीम आपको देखने को मिलती है। अगर आप इस तरीके से यूपीएससी में या किसी एग्जाम में लिखोगे ना तो आपको बहुत अच्छे नंबर मिलेंगे, प्रॉपर तरीके से बाइफर्केट करके। हमारे देश में नियर बाय 47 करोड़ के आसपास बच्चे हैं जिनकी उम्र 18 साल या उससे कम है, जो कि हमारे देश की 40% के आसपास की पॉपुलेशन है। अब आप देख सकते हैं कि प्रेशर जो है वो बच्चे के ऊपर 18 साल से जो कम उम्र के बच्चे हैं उनके ऊपर बहुत ज़्यादा होता है। प्रेशर किस चीज़ का? आपको नंबर स्कोर करने का, परसेंटेज का। न्यू एजुकेशन पॉलिसी में इन सबको रिमूव करने के लिए बोला गया इसीलिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा टेंशन रहती है, है ना। उसके बाद में करियर का, छोटा बच्चे के ऊपर ही करियर का प्रेशर डाल दिया जाता है। उसके बाद में फैमिली के इश्यूज़ बहुत ज़्यादा होते हैं, कई लाख कई बार मदर फादर में बनती नहीं है, फैमिली में बहुत सारे इश्यूज़ होते हैं, समझ गए। तो बहुत सारी चीज़ों से बच्चे को गुजरना पड़ता है, है ना। तो उनके स्ट्रेस है, उनको बहुत टेंशन, तो उनकी बात करने के लिए कोई होना ज़रूरी है। तो इसीलिए 1098 है जो कि लॉन्च करी गई थी, जहाँ पे सारे लोग ट्रेंड थे कि कैसे बच्चे से बात करनी है, ये इंपॉर्टेंट था। लेकिन अब जो क्या होगा कि अगर ये वन 112 के साथ में अटैच हो गई तो वहाँ पे तो पुलिस वाले होंगे, उनको इस चीज़ की कोई ट्रेनिंग है नहीं, तो वो किसी को बच्चे को गाइड करना, उस बच्चे को समझाना, वो सारे काम नहीं कर पाएंगे। ये इसकी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। मिशन वात्सल्य का क्या ऑब्जेक्टिव है? एक हेल्दी और हैप्पी चाइल्डहुड दे बच्चे को पूरे देश में, डेवलपमेंट ऑफ चिल्ड्रन को लेकर, है ना, जुवेनाइल जस्टिस एक्ट 2015 का इंप्लीमेंटेशन और सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल का अचीवमेंट, ये आपके मिशन वात्सल्य के पूरे के पूरे ऑब्जेक्टिव है। बेनिफिट मैंने आपको, बेनिफिट क्या है इस वाली योजना को अगर आप सिंगल हेल्पलाइन नंबर करोगे तो, है ना, कि जो भी इमरजेंसी में ज़रूरत पड़ेगी तो पुलिस वाले अवेलेबल रहेंगे। सोशल वर्कर जो है वो इमरजेंसी में अवेलेबल कई बार नहीं हो पाते हैं, लेकिन पुलिस वालों का काम ही इमरजेंसी में अवेलेबल होना है, तो यहाँ पे ये बेनिफिट होगा। मल्टीपल नंबर याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। स्टेट के पास में भी डेटाबेस होगा कि कौन सी कंप्लेन कहाँ से कितनी आई है। ये दो बेनिफिट हैं, लेकिन इसका जो ड्रॉबैक है ना वो थोड़े से ज़्यादा है, समझ गए। पहली बात तो लॉ एंड ऑर्डर इश्यूज जो है वो बच्चों के थोड़े बहुत होते हैं, ओके। दूसरी बात यह है कि आ, ये पुलिस वाले रेस्क्यू करने के लिए फेमस है, काउंसलिंग करने के लिए नहीं है, तो ये एक प्रॉब्लम आ जाएगी। बहुत सारी ऐसे साइलेंट कॉल्स भी बहुत ज़्यादा आती है, बच्चा कॉल करता है छोड़ देता है, सोशल वर्कर तो वापस कॉल करते हैं because they take care of about them, लेकिन पुलिस वाले वापस से साइलेंट कॉल्स का जवाब नहीं देंगे, है ना। इसके अलावा पुलिस जो है वो इंटेरोगेशन के लिए ट्रेंड है, लेकिन ऐसी कॉल के साथ में ट्रेन करने के लिए पुलिस वाले नहीं है। ठीक है गाइज, चलिए ये पूरा का पूरा इशू था जो कि मैंने आप लोगों के लिए कवर कर दिया। होपफुली आपको समझ में आ गया पॉजिटिव नेगेटिव स्कीम क्या है, क्यों की जा रही है, पहले क्या थी, पूरा हमने कवर कर लिया। आगे बात करते हैं पंजाब को लेकर। जैसा कि आपको मालूम है दिल्ली के अंदर एक सोशल वेलफेयर स्कीम है जिसके अंदर आपको देखो एक वेलफेयर स्टेट वही होता है जहाँ पे आपको एक किसी भी सिटीज़न को बिजली, पानी, है ना, इनका स्कूल, हॉस्पिटल, इन सब का के लिए पे ज़्यादा नहीं करना पड़े, उसको ये सारी सुविधाएं स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा या सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा अवेलेबल करवाया जाए, है ना, ताकि जो भी वो पैसा कमाए वो उसके बच्चों के परिवार के अपलिफ्टमेंट में या फिर उसके जो लाइफस्टाइल में, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग में इंप्रूव करने को लेकर वो ऐड ऑन कर सके, है ना। या तो देखो कोई दस हज़ार रुपये कमा रहा है तो उसको बीस हज़ार रुपये उसकी इनकम कर दो, या फिर अगर कोई दस हज़ार रुपये ही कमा रहा है तो उसका बिजली, इलेक्ट्रिसिटी, उसका घर का जो हो गया खर्चा, पानी का, उसका स्कूल, हॉस्पिटल, अगर आप ये फ्री कर दोगे तो वो दस हज़ार रुपये के अंदर भी अच्छी लाइफ जी पाएगा। तो दो तरीके होते हैं, या तो आप ये कर लो या फिर ये कर लो, एक करना बहुत ज़रूरी है। ओके, तो दिल्ली के अंदर आपको मालूम ये काफ़ी फेमस रही है, ये सेकंड वाला जो है ना तरीका, ये वाला काफ़ी फेमस रहा। उसी को लेते हुए आम आदमी पार्टी ने पंजाब में भी वादा किया था। तो अभी एक जुलाई से क्या होगा, 300 यूनिट ऑफ फ्री इलेक्ट्रिसिटी जो कि स्टेट को अवेलेबल करवाई जा रही है। इसके अंदर क्या होगा कि दो महीने की कितनी हो गई यूनिट, 600 यूनिट हो गई, दो महीने की 600 यूनिट हो गई। अगर आप एस सी, एस टी, बैकवर्ड क्लास से, बीपीएल से बिलोंग करते हैं, है ना, या फिर फ्रीडम फाइटर हैं की फैमिली से बिलोंग करते हैं, तो 600 दो महीने में अगर आपकी 600 से ज़्यादा यूनिट का बिल बिल आता है, यानी कि 700 यूनिट कंजप्शन होता है, तो आपको सिर्फ 100 यूनिट का ही क्या देना पड़ेगा, बिल देना पड़ेगा। लेकिन अगर आप बाकी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, जो रेस्ट वाली बाकी जनरल कैटेगरी है, बाकी कैटेगरी है, ओबीसी है, तो फिर आपको क्या करना पड़ेगा, 600 यूनिट से ज़्यादा अगर आप काम में लेते हो तो फिर आपको पूरी यूनिट का बिल है जो कि देना पड़ेगा। ये इसलिए किया गया है ताकि लोग कंजप्शन कम करें। फ्री का मतलब ये नहीं हो कि फिर लोग कितना ही यूज़ करने लग जाएं। 600 यूनिट से कम अगर आप काम में लोगे तो आपको कोई बिल देने पे करना पड़ेगा। अगर आप ज़्यादा काम में लेते हो तो फिर आपको पूरा बिल पे करना पड़ेगा, इंक्लूडिंग 600 यूनिट। समझ गए? तो ये स्कीम है जो कि यहाँ पे पंजाब के अंदर इंप्लीमेंट करी गई है। अगर मैं हमारे इंडिया में पर कैपिटा एनर्जी कंजप्शन की बात करूं, अब हम लोग चलते हैं थोड़ा नेशनल लेवल और इंटरनेशनल लेवल पे देख लेते हैं कि हमारे यहाँ पे एनर्जी का क्या है हिसाब किताब। समझ गए? हमारे यहाँ पे जो पर कैपिटा एनर्जी कंजप्शन है ना, वो बहुत ही कम है। हम लोग कम काम में लेते हैं बिजली कंपैरेटिवली ग्लो दुनिया की अगर हम लोग एवरेज की बात करें तो दुनिया की एवरेज की 1/3 ही बिजली है जो कि हमारे पास में पर कैपिटा कंजप्शन होता है, क्योंकि बहुतों के पास में तो बिजली अवेलेबल ही नहीं है। तो ऑन एन एवरेज जो निकल के आता है वो बहुत ही कम निकल के आता है पर कैपिटा के हिसाब से। हमारी पॉपुलेशन तो 18% है दुनिया की, लेकिन बिजली हम लोग 6% ही काम में लेते हैं। ठीक है, पर कैपिटा एनर्जी कंजप्शन कितना है, 0.6 टन ऑफ ऑयल इक्विवेलेंट है, जो कि दुनिया के 1.8 से 1/3 के आसपास देखने को मिलता है। पेरिस एग्रीमेंट में दोस्तों हमने क्या-क्या वादे करे हैं वो आपके पेपर के लिए बहुत ज़रूरत है। ठीक है, समझ गए? चलिए अब देखो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पेपर में सवाल बनेगा पेरिस एग्रीमेंट से लेकर। हमने दोस्तों बोला है पेरिस एग्रीमेंट में कि 40% जो भी बिजली बनाएंगे वो नॉन फॉसिल फ्यूल से बनाएंगे, यानी कि रिन्यूएबल एनर्जी बनाएंगे जिससे कोई भी पॉल्यूशन नहीं होगा। सोलर, विंड, बायोमास, इन सबसे बनाएंगे। 2030 तक के लिए बोला गया है। अभी तो हम लोग 70% कोल से ही बनाते हैं हमारे एनर्जी, अभी तो खैर हम लोग बहुत ज़्यादा पीछे हैं टारगेट से। रिन्यूएबल एनर्जी का टारगेट रखा है 175 गीगावाट 2022 तक और 500 गीगावाट 2030 तक। इस साल के अंत तक हमारा टारगेट है कि solar energy 100 gigawatt, wind energy 60, biomass 10 gigawatt, ये सब हम लोग प्लान करें और 15 गीगावाट न्यूक्लियर एनर्जी और 72 हाइड्रल एनर्जी से 2027 तक प्रोडक्शन करें। ये सारे नंबर्स आपके लिए ज़रूरी है। 100 सोलर, 60 विंड, 10 बायोमास, 15 न्यूक्लियर, 72 हाइड्रल एनर्जी, ये सारे हमारे टारगेट्स हैं। 175 हम लोग रिन्यूएबल एनर्जी से 2022 और 500 गीगावाट 2030 तक चाहते हैं। अभी प्रेजेंट में क्या हिसाब किताब है देख लो भाई। प्रेजेंट में ये है कि आज के टाइम पे जो फॉसिल फ्यूल है ना, जैसे कि कोल है, लिग्नाइट है, गैस है, डीजल है, इससे हम लोग नियर बाय 60% हमारी एनर्जी बनाते हैं। हमारा कंजप्शन, हमारा प्रोडक्शन है।
समझ गए, साठ परसेंट के आसपास। इसके अलावा नॉन फॉसिल फ्यूल की बात करें तो ये नियर बाय 38% के आसपास है, 38% के आसपास है। हम इसको और आगे लेके जाना चाहते हैं, जिसमें हाइड्रो देखिए आप 11%, सोलर विंड और बाकी मिला के 26, विंड हो गया जिसमें 10 और सोलर हो गया जिसमें 12, इस तरीके से। न्यूक्लियर बहुत ही कम है, 1.7% है। ठीक है गाइज, तो ये हमारा पूरा का पूरा एनर्जी का हिसाब किताब है आज के टाइम पे। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं पेज नंबर 6 की तरफ। होपफुली आपको समझ में आ गया होगा बिजली वाला पूरा किस्सा। नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पे जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, एक छोटी सी न्यूज़ है, मेरे ख्याल से कहाँ चली गई, कौन सी है, हाँ ग्रीन प्रोजेक्ट को लेकर, कहाँ गया, यहाँ पर था यार। ठीक है, ग्रीन प्रोजेक्ट को लेकर है कि राजस्थान के अंदर है ना एक ग्रीन प्रोजेक्ट है जो कि लॉन्च होने वाला है एफ ए ओ के द्वारा, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन। कहाँ पर है हेडक्वार्टर इसका, रोम के अंदर इसका हेडक्वार्टर है। तो एफ ए ओ क्या कर रहा है, ग्लोबल एनवायरनमेंट फैसिलिटी है जो कि राजस्थान के डेजर्ट नेशनल पार्क में अवेलेबल करवा रहा है। डेजर्ट नेशनल पार्क के अंदर ये क्या करेगा, कंजर्वेशन का काम करेगा, जैसे कि लोगों को अवेयर करना, लोगों को वहाँ पे बताना कि कैसे आप ध्यान रख सकते हैं, स्किल करना उनको, है ना, और कैसे ट्रेडिशनल फॉरेस्ट जो है हम वापस से ग्रो कर सकते हैं, फ्लोरा फ्यूना का ध्यान रखना, लोगों को अवेयर करना, सारी पंचायत को जो है वो अवेयर करना, ऐसे बहुत सारे काम। तो इस पूरे प्रोजेक्ट की कॉस्टिंग जो है वो 31 करोड़ के आसपास है। 2026 तक ये प्रोजेक्ट चलने वाला है। नियर बाय 52 जो गांव के पंचायत हैं उन सभी को जो है यहाँ पे ट्रेन किया जाएगा एग्रीकल्चर सेक्टर जो है वो उसको आगे बढ़ाने को लेकर। समझ गए, ये पूरा का पूरा प्रोजेक्ट है। ये जो आपका डेजर्ट नेशनल पार्क है राजस्थान के दो जिलों के अंदर देखने को मिलता है आपको। एक तो है आपका फेमस जैसलमेर और फेमस बाड़मेर, दो जिले के अंदर आपको देखने को मिलता है। बाड़मेर नहीं है, बाड़मेर है, एम ए आर, समझ गए। यहाँ पे सैंड ड्यून्स जो है नियर बाय 20% तो सैंड ड्यून्स वाला एरिया है, और हम लोग बायोडाइवर्सिटी के कंजर्वेशन के लिए ऐसे करें। राजस्थान में आपको 5 नेशनल पार्क देखने को मिलेंगे। ये देखिए, ये पूरा डेजर्ट नेशनल पार्क है। एक्चुअली में ये अरावली है, ये देखो आप देख रहे हो आप अरावली। राजस्थान जो है दो पार्ट में डिवाइडेड है। ये ड्राई एरिया है जहाँ पे बिल्कुल बारिश नहीं होती, जहाँ पे आपको डेजर्ट मिलता है, सैंड ड्यून्स मिलते हैं, है ना। ये जो एरिया है इधर वाला, यहाँ पे बहुत बारिश होती है। ये आपको पूरा ग्रीनरी वाला एरिया है, ये राजस्थान का पूरा ग्रीन बेल्ट है। यहाँ पे आप जाओगे कभी घूमोगे बारिश में या सर्दियों में तो आपको ऐसा लगेगा कि आप कोई हिमाचल प्रदेश या कोई है ना केरला में घूम रहे हो, क्योंकि बहुत आपको यहाँ पे ग्रीनरी देखने को मिलेगी, क्योंकि ये अरावली है। बारिश यहाँ से आती है तो टकरा के यहीं पर ही रह जाती है। यहाँ पे अरावली से टकराने के बाद में क्या होता है कि पूरी बारिश इसी एरिया में होती है और ये वाला एरिया पूरा ड्राई रह जाता है। तो डेजर्ट नेशनल पार्क इसी वाले एरिया के अंदर है, समझ गए मेरी बात। यहाँ पे देखिए दरा भी है जिसको मुकुंदरा कहते हैं, रणथंभौर हो गया, केवलादेव हो गया आपके भरतपुर में, सरिस्का अलवर के अंदर आपके सरिस्का, रणथंभौर सवाई माधोपुर के अंदर। तो ये 5 आपके इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क देखने को मिलते हैं। ठीक है गाइज, अब देख सकते हो आप डेजर्ट नेशनल पार्क की बात करें तो आपके जैसलमेर और बाड़मेर वाले वेस्टर्न स्टेट में देखने को मिलेगा, जो कि मैक्सिमम आपको जैसलमेर वाला है, है ना। तीन हज़ार किलोमीटर स्क्वायर का एरिया देखने को मिलेगा, ओके, जिसमें से उन्नीस सौ का तो जैसलमेर का ही है, बारह सौ के आसपास बाड़मेर का है। यहाँ पे आपको ग्रेट इंडियन बस्टर्ड देखने को मिलेंगे, जो कि ग्लोबली थ्रेटन्ड है। यहाँ पे सबसे ज़्यादा यही देखने को मिलेंगे बर्ड्स आपको, ठीक है। तो इसको भी कंजर्वेशन को लेकर हम लोग काफ़ी काम करते हैं। ये देख सकते हो आप, एक्सटिंक्ट वाली कैटेगरी के अंदर भी है ये, मतलब एक्सटिंक्ट वाली कैटेगरी में तो खैर नहीं है, थ्रेटेंड वाली, सीआर वाली, क्रिटिकली, ये देखिए इस वाले कैटेगरी के अंदर देखने को मिलता है आपको, समझिए, क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी के अंदर है, ओके। ये देखिए यूपीएससी के अंदर अभी लास्ट ईयर 2020 के अंदर भी सवाल आया था यहाँ पे, जैसे कि दो डिस्ट्रिक्ट के अंदर ये है डेजर्ट नेशनल पार्क, सही बात है। कोई ह्यूमन हैबिटेशन यहाँ पे नहीं है, ऐसा हो सकता है क्या? ऐसा हो सकता है क्या कि कोई ह्यूमन हैबिटेशन नहीं है इतने बड़े एरिया में? गलत है, है ना। One of the natural habitat है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड का, ये भी सही सवाल है। 2020 के यूपीएससी का सवाल है ये, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? वन और थ्री आपका सही आंसर हो जाएगा। बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन था। आगे बात करते हैं पेज नंबर नौ की तरफ। यहाँ पे ब्रिटिश पीएम की एंट्री बैन कर दी रशिया ने, क्योंकि ब्रिटिशर्स ने भी कई सारे रशियन डिग्नेटरीज की एंट्री को बैन कर दिया। तो टिट फॉर टैट है जो कि यहाँ पे खेला गया है। यहाँ पे बात करेंगे चाइनीज़ के बारे में, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दो चीज़ें इंपॉर्टेंट है, चाइनीज़ और ट्यूनेशिया। ट्यूनेशिया के अंदर क्या हो गया है अभी रिसेंटली कि बहुत ज़्यादा ऑयल टैंक है ना, एक हज़ार टन फ्यूल जो था टैंक के अंदर ऑयल था, वो कोस्ट जो है ना ट्यूनेशिया की, वहाँ पे फैल गया। अब आपको मालूम है जब भी ऑयल फैल जाता है पानी के ऊपर तो मछलियाँ जो है वो धमाधम मरने लगती है, क्योंकि उनको ऑक्सीजन नहीं मिल पाता, बैरियर बन जाता है, समझ गए। हमारे मुंबई कोस्ट पे भी एक बार हुआ था, तो फिर हमने ऑयल ईटिंग बैक्टीरिया वहाँ पे छोड़े थे जो कि ऑयल को ईट करते हैं, तब जाके फिर पोल्यूशन कम होता है। तो नेशनल इमरजेंसी प्लान है जो कि इन्होंने यहाँ पे लगा दिया ताकि पॉल्यूशन को रोका जा सके। नेवी यहाँ पे पूरी तरीके से रेस्क्यू कर रही है। एक्चुअली हुआ क्या था कि यहाँ पे जो इक्वेटोरियल गिनिया करके जो कंट्री है ना अफ्रीका में, वहाँ से एक शिप जो है वो माल्टा के लिए जा रहा था, मेडिटेरियन ओशन के अंदर कंट्री है माल्टा। तो वहाँ पे जाते टाइम भी बीच में जो है वो ऑयल यहाँ पे ढुल गया। एक इन्वायरमेंटल डिजास्टर है जो कि आप इसको देख सकते हैं, है ना। ग्यारह किलोमीटर अवे ही था, पास में ही था, लेकिन वहाँ पे बैड वेदर था बहुत ज़्यादा, उसकी वजह से प्रॉब्लम हो गई और शिप जो है वो कोने में टकराने की वजह से वहाँ पे लीकेज हो गया। और पूरी अभी तो क्या सिचुएशन कंट्रोल में, लेकिन इनका द्वारा बोला गया कि बहुत ही मिनिमल लीकेज हुआ है, है ना। नेकेड आई से आप देख भी नहीं सकते, लेकिन और ऑयल जो है वो वैपरेट भी हो रहा है। फॉर्चुनेट है कि ज़्यादा बड़ा डिजास्टर नहीं हुआ, है ना। ये जो टैंकर था ये भी काफ़ी बड़ा था, मतलब यार, ओके, तो काफ़ी एक हज़ार टन, मतलब आप समझ सकते हो बहुत बड़ा नंबर होता है, है ना। तो पॉल्यूशन जो है वो बहुत ज़्यादा हो जाता है मतलब। और ये देखिए यहाँ पे छोटा सा कंट्री है गिनिया, यहाँ से जो है ये इधर की तरफ माल्टा की तरफ जा रहा था। तो ये जो टूनेशिया वाला बेल्ट है ना, टूनेशिया वाला, यहाँ पर जो है आपको देखने को मिला। ये देखिए ये माल्टा है मेडिटेरियन ओशन में, ये गिनिया कंट्री है, यहाँ से यहाँ की तरफ है जो कि ये शिप जा रहा था। ट्यूनेशिया की बात करें, ट्यूनिश करके इसकी कैपिटल है और प्राइम मिनिस्टर यहाँ पे नजला करके है, है ना।
चलिए इसके अलावा बात करें तो यहाँ पे पॉपुलेशन कोई एक करोड़ के आसपास की पॉपुलेशन देखने को मिलेगी आपको। S G D P per capita income near by चार हज़ार डॉलर के आसपास, गिनी में मीडियम है, एस डी आई में हाई है। दिनार यहाँ पे करेंसी है जो कि चलती है। हाँ बिल्कुल सही बोला है यहाँ पे गुरविंदर ने कि कम से कम चार से छः पीपीएम तो ऑक्सीजन जो है वो चाहिए होता है मछली को, किसी भी फिश, किसी भी पानी के अंदर सर्वाइव करने के लिए। उससे अगर ऑक्सीजन लेवल कम हो जाता है तो प्रॉब्लम हो जाती है, समझ गए। आगे बात करते हैं, आप नियर बाय छः महीने के बाद में चाइनीज़ एस्ट्रोनॉट है जो कि वापस से अर्थ के ऊपर लौटे हैं और उनका लॉन्गेस्ट क्रूड मिशन है जो कि उन्होंने पूरा कर लिया। तीन चाइनीज़ एस्ट्रोनॉट जो है वो स्पेस में गए हुए थे, 183 डेज है जो कि उन्होंने स्पेस में बिताए और अपना लॉन्गेस्ट क्रू मिशन है जो कि कंटिन्यू किया उन्होंने। और इस मिशन का नाम था शेंजुआ थर्टीन स्पेसक्राफ्ट था। ओके, तो शेंजुआ थर्टीन स्पेसक्राफ्ट था जो ये लेटेस्ट मिशन किया गया बीजिंग के द्वारा ताकि स्पेस के अंदर भी वो यूएस को टक्कर है जो कि दे सके। ठीक है गाइज, इसके अलावा इससे पहले इन्होंने मालूम है आपको मार्स के ऊपर लैंड रोवर भी लैंड करवाया था, मून के ऊपर भी इन्होंने काफ़ी काम किया है, लाइव फुटेज भी इसको दिया दिखाया गया कि वन एटी थ्री डेज तक ये स्पेस के अंदर रहे थे। दो महिला एक पुरुष, दो पुरुष एक महिला है जो कि यहाँ पे गए हुए थे। ओके, और ठीक है गाइस, तो ये भी आपको ध्यान रखना है, नियर बाय छः महीने इन्होंने बिताए हैं। अगर मैं टोटल आज तक बात करूँ ना, सबसे ज़्यादा किस आदमी ने अपने टाइम बिताया स्पेस में, तो आप देख सकते हैं नियर बाय नियर बाय तीन साल के आसपास एक गैनाडी करके एक पर्सन है रशिया के, रशियंस ये देखो मैक्सिमम स्पेस के अंदर मतलब रशियंस ने बहुत काम किया है। मतलब हाँ, अगर आप देखोगे टॉप टेन में सारे रशियंस ही लोग हैं जिन्होंने सबसे ज़्यादा टाइम है जो कि स्पेस में बिताया है। अगर मैं बात करूँ सिंगल टाइम में, तो ये देखिए रशियन 437 डेज तक जो है वो स्पेस में बिता के आ चुके हैं। 379 रशियन, ये देखिए इससे पहले भी रशियन, उससे पहले भी रशियन, उससे पहले भी रशियन। तो रशियंस ने मैक्सिमम टाइम है यहाँ पे एक वैलेरी करके है, उन्होंने 1994 के अंदर 437 डेज है जो कि स्पेस में बिताए थे। आगे बात करते हैं पेज नंबर तेरह, यहाँ पे जो हम लोग डिस्कस करेंगे वो है हमारे लिए एक छोटी सी news H D F C bank को लेकर। अगर आप bank का एग्जाम दे रहे हैं तो H D F C bank अगले साल जो है अपने बॉन्ड सेल करेगा पचास हज़ार करोड़ के, ताकि लोन का इंफ्रास्ट्रक्चर है जो कि बनाया जा सके। तो एग्रेसिव स्ट्रेटजी है जो कि बनाई है अभी एच डी एफ सी ने, ताकि पचास हज़ार करोड़ से क्या कर सके, ये और पैसा लेके आए और इंफ्रास्ट्रक्चर बनाएगा, फाइनेंस करेगा, लोन देगा, अफोर्डेबल हाउसिंग लोन देगा। इसको लेकर इन्होंने जारी करे हैं। तो आपसे पूछेंगे पेपर में कितने का अमाउंट का H D F C bond जो है वो सेल करने की कोशिश कर रहा है। ठीक है, रितेश बोल रहे हैं कि एक वीक से पीडीएफ नहीं दी। रितेश आप गलत टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर हो जहां पे आपको एक वीक से पीडीएफ नहीं मिली है। मेरे नाम से बहुत सारे फेक टेलीग्राम के ऊपर ग्रुप चल रहे हैं जिनके बहुत सारा सब्सक्राइबर्स हैं, किसी के एक लाख, किसी के डेढ़ लाख, किसी के सत्तर हज़ार, अस्सी हज़ार, पंद्रह हज़ार। ठीक है, मेरा जो टेलीग्राम ग्रुप है उसके अंदर कोई पचास साठ हज़ार के आसपास होंगे जो ओरिजिनल है, फेक वालों के बहुत ज़्यादा हैं। कई सारे लोग आपसे पैसे भी मांगेंगे, प्लीज़ ऐसी कोई हरकत मत करना। कोई बिटकॉइन ट्रेडिंग इस तरीके की बहुत सारे मैसेजेस मेरे पास भी आ रहे हैं कि लोग फेक जो है वो आपको मेरे नाम से मैसेज कर रहे हैं, तो प्लीज़ ऐसा कोई भी पैसे वैसे किसी को मत देना मेरे नाम पे, ठीक है। <laughs> और मेरा वाला जो ओरिजिनल टेलीग्राम ग्रुप है उसके अंदर मैं आपको बताया था फिफ्टी नाइन सेवन नाइन्टी थ्री लोग हैं, सिर्फ साठ हज़ार के आसपास लोग हैं, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा उस बारे में, और उस वाले ग्रुप को ज्वाइन कर लेना जिसमें फिफ्टी नाइन थाउजेंड है, वो ओरिजिनल है, उसमें डेली पीडीएफ आती है यार, हर दिन की पीडीएफ एग्जाम जो भी मैं पढ़ाता हूँ उसकी पीडीएफ डालता हूँ। ओके ठीक है, चलो अभिषेक बोल रहा है सर बॉन्ड क्या होता है? बॉन्ड कुछ नहीं होता यार, एक तरीके से आ, अपने कंपनी के प्रोजेक्ट्स के, जैसे कि फॉर एग्जांपल कोई प्रोजेक्ट चल रहा है एक हज़ार करोड़ का, मैंने उसके एक हज़ार करोड़ रुपए में सौ करोड़ रुपए इकट्ठे करने के लिए बॉन्ड इशू कर दिए। बॉन्ड कुछ नहीं होता, एक पेपर्स होते हैं, सेट ऑफ पेपर्स, जिसमें आप बोलते हो कि इतने टाइम में इतने पैसे आपको हम लोग वापस देंगे, या फिर इतने ठीक है, इतने इंटरेस्ट के ऊपर वापस देंगे, इस तरीके से बोला जाता है, ठीक है। यहाँ पे स्पोर्ट्स के बारे में बात करें तो हमने डेविस कप के अंदर, जूनियर डेविस कप के अंदर ओशिया, एशिया और ओशियाना ग्रुप के जूनियर डेविस कप के अंदर अंडर सिक्सटीन बॉयज़ कैटेगरी के अंदर गोल्ड मेडल है जो कि हमने हासिल किया है। Australia claims the third qualification spot और कजाकिस्तान को कुछ भी नहीं मिला। तो हमने काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस है जो कि जूनियर डेविस कप के एशिया ओशियाना ग्रुप के अंदर करी है, गोल्ड मेडल हासिल किया है। देखो डेविस कप क्या होता है, जैसे कि अभी क्रिकेट के अंदर वर्ल्ड कप होता है ना, पुरुष का अलग महिलाओं का अलग, वैसे डेविस कप भी होता है। इसमें क्या होता है कि इंडिविजुअल लोग देश को रिप्रेजेंट करते हैं, समझ गए। फाउंडर थे इसके डेविस करके, उन्नीस सौ के अंदर इसकी शुरुआत हुई और इसमें कई सारे ग्रुप्स होते हैं। पहले आप क्या होता हो कि कॉन्टिनेंट के हिसाब से, एरिया के हिसाब से खेलते हो, फिर उसमें जो टॉप टीमें आती है फिर वो आपके कॉन्टिनेंट पे खेलेगी, फिर कॉन्टिनेंट में जो जीतती है टीमें फिर वो आपके मेन डेविस कप के ग्रुप में खेलती है वर्ल्ड लेवल के ऊपर। मोस्ट रिसेंट चैंपियन रशिया है, तीन बार जीत चुका है, यूएस इसको बत्तीस बार जीत चुका है, समझ गए। अब ये देखिए वर्ल्ड ग्रुप में सिर्फ अट्ठारह कंट्रीज खेलती हैं जो कि दुनिया की टॉप कंट्रीज होती है। हम लोग इसके अंदर एंट्री नहीं कर पाते, एक दो बार थोड़ी बहुत बार हमने करी है लेकिन हम लोग वापस से नीचे आ जाते हैं। तो सबसे पहले आइए देखिए फोर एशिया ओशियाना ग्रुप है, फिर थ्री एशिया ओशियाना, फिर अफ्रीका के ग्रुप अलग है, फिर टू ग्रुप है, फिर वन ग्रुप है एशिया ओशियाना, है ना, फिर यूरोप का अलग ग्रुप है, अमेरिका का अलग ग्रुप है, फिर यहाँ से सारे कंट्री आके वर्ल्ड ग्रुप में खेलती है। यहाँ हमारे लिए वर्ल्ड ग्रुप में पहुँचना सबसे बड़ा चैलेंजिंग होता है। आगे बात करते हैं पेज नंबर सोलह। यहाँ पे दोस्तों हमारे देश के जो माइकल फेल्प्स है वो साजन प्रकाश है जो कि माने जाते हैं, इंडियन स्विमर साजन प्रकाश। उन्होंने 200 मीटर बटरफ्लाई के अंदर गोल्ड मेडल है जो कि डेनिश ओपन चैंपियनशिप जो कि कोपनहेगन के अंदर हो रही थी वो यहाँ पे जीत लिया। ओके, तो हमारे देश के जो बेस्ट प्लेयर स्विमर है जो साजन आज के टाइम पे माने जाते हैं। ओके, तो काफ़ी उम्मीदें भी है इनसे कि ये आने वाले दिनों के अंदर हमारे लिए ओलंपिक में भी अच्छा रिप्रेजेंटेशन करेंगे। लेट्स सी। और ठीक है, चलिए, ज़्यादा अभी इनकी एज भी नहीं है, छोटे ही हैं, तो आने वाला भविष्य काफ़ी बेहतर है। आगे बात करते हैं फाइनेंशियल एक्सप्रेस की दोस्तों, तो यहाँ पे जो है इंपॉर्टेंट कुछ खास नहीं है संडे में। जनसत्ता की बात करें, जनसत्ता में भी संडे का कुछ खास नहीं है। अब चलते हैं मंडे के न्यूज़पेपर पे, आज के न्यूज़पेपर पे। द हिंदू के सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट के बारे में बात करेंगे, फिर ब्रिक्स के बारे में बात करेंगे। यूक्रेन जो है अपनी सिटी को अभी तक डिफेंड किया हुआ है। कोविड नाइन्टीन के कुछ केसेस दिल्ली में राइज हुए हैं, उसके बारे में बताया गया। यहाँ पे जहांगीरपुरी में इक्कीस लोगों को अरेस्ट है जो कि किया गया। तो ये आपका फ्रंट पेज है जिसमें दो न्यूज़ आपके लिए ज़रूरी है। पहला है सुप्रीम कोर्ट के बारे में। देखिए आपको मालूम है सुप्रीम कोर्ट के अंदर आज के टाइम पे है ना सत्तर हज़ार केसेज है जो कि पेंडिंग पड़े हैं, और हमारे जो चीफ जस्टिस है इंडिया के रमन्ना जी, वो काफ़ी चिंतित भी है। कई बार उन्होंने इसके बारे में बोला है कि हमारे केसेस को, पेंडिंग केसेस को कम करने की ज़रूरत है, समझ गए, वरना क्या होगा सुप्रीम कोर्ट ने में भी अगर किसी को जल्दी फैसला नहीं होगा तो कैसे काम चलेगा बेचारा, है ना। सत्तर हज़ार केसेस में उन्नीस परसेंट केस तो ऐसे हैं जिनको डॉक्यूमेंट सबमिट करवाने हैं। बावन पर बावन हज़ार अभी ऐसे हैं जो कि एडमिशन के मैटर के ऊपर है। अट्ठारह हज़ार रेगुलर हियरिंग केस हैं और चार सौ के आसपास जो है वो आपके किसके हैं, कॉन्स्टिट्यूशन बेंच के पास में केसेस है जो कि मेजर केसेस होते हैं। अभी प्रॉब्लम क्या है कि आने वाले छः महीने के अंदर है ना हमारे सुप्रीम कोर्ट से नौ जज है जो कि रिटायर होने वाले हैं नियर बाय। अगर इतने लोग रिटायर हो जाएंगे तो फिर केसेस और पेंडिंग हो जाएंगे। इसी को लेकर ये पूरा आर्टिकल है जो कि यहाँ पे बताया गया है। देखो भाई, हमारे सुप्रीम कोर्ट में टोटल जो जज की बेंच है ना, स्ट्रेंथ है, जिसको अपन स्ट्रेंथ कहते हैं, वो चौंतीस है। अभी प्रेजेंट के अंदर भी हमारे यहाँ पे सिर्फ बत्तीस जज ही हैं। अभी समर वेकेशन भी आने वाले हैं सुप्रीम कोर्ट के, और साथ में इतने सारे जज भी रिटायर हो जाएंगे तो फिर और भी ज़्यादा केसेस है जो कि पेंडिंग हो जाएंगे। तो इसी को लेकर यहाँ पे बताया गया है कि हमें जल्दी ही से जल्दी, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट ने तो क्या बहुत सारे अपने जजेस की नाम भेज रखे हैं, लेकिन प्रॉब्लम कहाँ है, गवर्नमेंट की प्रॉब्लम है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अपॉइंटमेंट जब तक फाइनल नहीं करेगी तब तक आगे नहीं बढ़ेगा। ओके, तो हाई कोर्ट के अंदर भी बहुत पेंडिंग है, सुप्रीम कोर्ट का ही बताया गया इस वाले पूरे आर्टिकल के अंदर तो। ओके, अभी रमन्ना साहब जो है वो रिटायर होंगे आपके नवंबर के अंदर, है ना। उसके बाद में जो है वो ललित जी है जो कि सीनियर जज है हमारे सुप्रीम कोर्ट के अंदर, तो वो जज बनेंगे। ओके, उसके बाद में फिर चंद्रचूड़ जी बनने वाले हैं। तो ऐसे करके कई सारे जज बनेंगे। ओके, तो ललित जी जो है वो उन, उनका दो साल का टेन्योर होगा, दो हज़ार चौबीस के अंदर जाके वो रिटायर होंगे। ओके, ये वाली बात है, ठीक है। तो अभी अभी कुछ महीनों के अंदर आपके रमन्ना साहब भी रिटायर हो जाएंगे। अगर आप देखोगे हमारे देश के जो सबऑर्डिनेट सेशन कोर्ट जो है ना, नीचे वाले जो कोर्ट है, उसमें नियर बाय तीन करोड़ केस पेंडिंग है। इतनी तो कई सारे देशों की पॉपुलेशन नहीं है जितने हमारे यहाँ पे केसेस पेंडिंग है। हाई कोर्ट में तैंतालीस लाख केसेस और सुप्रीम कोर्ट में सत्तर हज़ार केसेस पेंडिंग पड़े हैं।
ओके, <laughs> मतलब आप सोचिए प्रॉब्लम क्या है कि शॉर्टेज जो है वो जजेस की बहुत ज़्यादा है। गवर्नमेंट क्यों नहीं करती जजेस का अपॉइंटमेंट? क्योंकि ज़्यादा जजेस होंगे तो पावर जुडिशरी के पास चले जाएगी, तो क्या होंगे आपके केसेस जो है वो जल्दी रफा दफा होंगे, तो फिर आपके मिनिस्टर्स के ऊपर भी केसेस बहुत ज़्यादा हैं, ये भी समस्या हो जाएगी। पार्टी के जो आपके लोग होते हैं जो वोट दिलाते हैं उनके ऊपर केसेस बहुत ज़्यादा हैं, जनता को पता लग जाएगा कि कौन क्रिमिनल है कौन नहीं है, तो थोड़ी समस्या हो जाएगी, इसलिए जजेस का अपॉइंटमेंट कम होता है। अदरवाइज देखिए वैकेंसी देखिए कोर्ट में पाँच हज़ार वैकेंसी है, हाई कोर्ट में चार सौ वैकेंसी है, सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी अभी दो वैकेंसी है। नंबर ऑफ जजेस यूएस के अंदर पर मिलियन पॉपुलेशन के हिसाब से एक सौ सात जजेस हैं, यूके में इक्यावन और हमारे यहाँ पे मात्र सत्रह जज है, मात्र सत्रह जज पर मिलियन पॉपुलेशन के हिसाब से। ओके, जबकि हमारे इनसे भी ज़्यादा होने चाहिए यूएस यूके से। अभी आप देखोगे तो तिरेपन परसेंट वैकेंसी इलाहाबाद में, पचास परसेंट राजस्थान कर्नाटका में जजेस की वेकेंट पड़ी है, छियालीस परसेंट गुजरात हिमाचल में। तो बहुत सारे टोटल अगर एक हज़ार से ज़्यादा हाईकोर्ट के जजेस के हैं टोटल, तो चार सौ सत्रह तो अभी खाली पड़ी है सीटें, है ना। चलिए यहाँ पे देख सकते हो पेंडेंसी ऑफ जो केसेस हैं वो बढ़ते ही जा रहे हैं, ओवर द ईयर कम नहीं हो रहे हैं, बढ़ रहे हैं। दो हज़ार छह में चालीस हज़ार थे, अभी सत्तर हज़ार हो चुके हैं दो हज़ार बाईस आते आते, है ना। हाई कोर्ट के अंदर भी बढ़ गए पिछले दस पंद्रह सालों में, और सबॉर्डिनेट केस में भी, तो नंबर इनका कम होना चाहिए, तो ये बढ़ रहे हैं, ये थोड़ा सा गलत सिग्नल है। आगे बात करते हैं जो कि ब्रिक्स मीटिंग को लेकर। देखो हमारे लिए दोस्तों एक बहुत ही एक और घड़ी आ चुकी है जिसमें हम लोग डिप्लोमेटिकली दोनों देशों के यूएसएसआर और मतलब रशिया और यूएस के बीच में फंसने वाले हैं। अभी क्या होने वाला है कि एक बड़ा इवेंट होने वाला है ब्रिक्स समिट। ब्रिक्स समिट है जो कि होने वाला है, हालांकि होगा तो वर्चुअली, लेकिन चाइना इसको होस्ट है जो कि करने वाला है। चाइना एलएसी के ऊपर जब गुत्थम गुत्था हुए थे हम दोनों देशों की आर्मी, उसके बाद में पहला बड़ा इवेंट है जो कि चाइना होस्ट करने वाला है। चाइनीज़ फॉरेन मिनिस्टर जो है वैंग, वो अभी दिल्ली आके भी गए थे, उन्होंने बोला भी था कि भाई नॉर्मलाइज कर लो टाई अप ये वो, लेकिन वही वाली बात है, सामने से तो बोलते हैं चाइनीज़ ऐसा कर लो और फिर पीछे से जो है वही बॉर्डर के ऊपर जो है वो अंदर घुसने की कोशिश करते हैं, है ना। तो अभी हमारे लिए क्या है, एक तो ब्रिक्स समिट है और उसके कुछ दिन बाद में जी सेवन का भी समिट है। जी सेवन और ब्रिक कंट्रीज दोनों एक तरफ देखा जाए तो अपोजिशन के तौर पर जो कि अभी चल रहे हैं। ब्रिक्स समिट की बात करें तो दो हज़ार इक्कीस का हुआ था इंडिया में, जहाँ ब्रिक गेम्स की भी बात करी गई, स्टार्ट करे गए। दो हज़ार बाईस के चाइना में होगा। ब्रिक्स समिट क्या अपने स्पेलिंग के हिसाब से चलता है, जैसे अभी इंडिया में हुआ लास्ट ईयर, अभी चाइना में, फिर अगली बार साउथ अफ्रीका में होगा, फिर ब्राज़ील में, फिर रशिया में, इस तरीके से चलता है। जी सेवन की बात करें तो जी सेवन दो हज़ार बाईस का जर्मनी में होने वाला है, ये देखो जून के अंदर ही, कुछ दिन बाद ही। अगला वाला होगा जापान में, उसके बाद होगा इटली में। अभी इंडिया को जी सेवन के अंदर एज ए इनवाइटी के तौर पे बुलाया जाएगा नहीं बुलाया जाएगा, अभी इसके बारे में कुछ जानकारी नहीं है। मुझे लगता है कि बुलाया जाएगा डेफिनेटली, क्योंकि इंडिया का अभी बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्टनर बना हुआ है, है ना।
तो इंडिया को एज ए इन्वाइटी बुलाया जा सकता है, क्योंकि जर्मनी के अंदर एक मई को मोदी जी जाने वाले हैं, क्योंकि वहाँ पे जर्मनी के साथ में भी बायलैटरल मीटिंग है, तो जर्मनी के साथ में वहीं पर ही सबमिट है, तो हो सकता है कि स्पेशल इन्वाइटी के तौर पे इंडिया को बुला लिया जाए। हालांकि अभी लिस्ट प्रिपेयर हो रही है, अभी ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं हुआ, लेकिन मुझे लगता है कि ऐसा हो जाएगा। ठीक है, तो फिर हमारे लिए दोनों जगह पे वापस से डिप्लोमेसी मेंटेन करनी पड़ेगी। चलिए आगे बात करते हैं पेज नंबर दस की तरफ। एक बार वीडियो को शेयर कर देना गाइज, व्हाट्सएप पे, टेलीग्राम पे, सब जगह पे। अगर अभी तक आपने शेयर नहीं किया है तो एक बार शेयर कर देना। ऑल राइट, पेज नंबर दस की बात करें तो यहाँ पे देखो चाइनीज़ वापस से वही काम कर रहे हैं, यूएवी जो है वो डिप्लॉय कर रहे हैं एलएसी के पास में लाइन है ना, ये देखो कंस्ट्रक्शन का काम कर रहे हैं, ये पीछे से वही काम करते हैं। यहाँ पे हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट है वो है उड़ीसा की एक न्यूज़ है, ठीक है, यहाँ पे एक न्यूज़ है उड़ीसा की, उसके बारे में बात करेंगे जो कि स्नेक बाइट को लेकर है। आपको एक बात मालूम है क्या कि पूरी दुनिया में जितने भी स्नेक बाइट होती है, है ना, वर्ल्ड के, उसकी फिफ्टी परसेंट जो सांप काटते हैं वो इंडिया में ही काटते हैं। फिफ्टी परसेंट जो स्नेक बाइट होती है वो इंडिया के अंदर होती है। ओके, अभी उड़ीसा ने एक बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव लिया है। उड़ीसा जो है ना वो हमारे देश का पहला ऐसा राज्य है जिसने स्नेक बाइट को सीरियसली लिया और स्टेट स्पेसिफिक डिजास्टर है जो कि इसको बताया, स्टेट स्पेसिफिक डिजास्टर, क्योंकि नियर बाय छः हज़ार लोगों की मौत हो चुकी है पिछले पाँच छः सालों के अंदर, छः सालों के अंदर। मतलब जितने लोग नेचुरल डिजास्टर से मरते हैं ना उड़ीसा में, उससे ज़्यादा स्नेक बाइट से मरते हैं। इसीलिए उड़ीसा गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है कि वो क्या करेंगे, एसओपी जारी करेंगे। एसओपी का मतलब होता है एक प्रोसीजर जारी करेंगे जिससे वो इन सारे केसेस को डील करने में आसानी हो और ऐसे केसेस स्नेक के और ह्यूमन के कन्फ्लिक्ट है जो कि नहीं हो, समझ गए। तो World Bank, Zoological Survey of India, Karnataka, Kerala की एजेंसीज, ये सब लोग जो है मिलकर क्या कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि स्नेक बाइट से डेथ को कम किया जा सके। ओके, ऑन एन एवरेज मतलब काफ़ी सारे केसेस हैं जो कि देखने को मिलते हैं, है ना। और ऐसा नहीं कि उड़ीसा में सबसे ज़्यादा स्नेक बाइट के केसेस देखने को मिलते हैं, देखने को मिलते हैं यूपी के अंदर, लेकिन सीरियसली इसको उड़ीसा ने लिया है, ये एक अच्छी बात है। ओके, उड़ीसा और यूपी, बिहार, बाकी सब राज्यों को भी इसको लेकर जो है वो सीरियस होने की ज़रूरत है। चलिए, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं स्टेट के अंदर उड़ीसा की अगर मैं बात करूँ तो केसेज 500 बाइट थे, उससे 1100 हो चुके हैं अभी तक, साढ़े सात सौ लोगों की डेथ हो चुकी है और एक हज़ार के आसपास जो है दो हज़ार बीस इक्कीस में आंकड़ा पहुंच जाएगा। इसलिए इन्होंने ये इनिशिएटिव है जो कि लिया है। ऑन एन एवरेज एक दिन के अंदर है ना हमारे देश में पाँच हज़ार लोगों को स्नेक बाइट है जो कि हो जाता है। ओके, ग्लोबली अगर मैं बात करूँ हर साल पचपन लाख लोगों को स्नेक बाइट है जो कि देखने को मिलती है। ठीक है, उसमें से पचास परसेंट तो जो है ये देखिए one point two million snake bite death है जो कि देखने को मिली पिछले बीस सालों के अंदर। ऑन एन एवरेज हमारे साल एक साल के अंदर साठ हज़ार स्नेक बाइट डेथ है जो कि देखने को मिलती है। नंबर बहुत ज़्यादा बड़ा यार, मतलब 12 लाख लोगों की मृत्यु हो गई यार, सोचिए कितना बड़ा नंबर है। इंडिया इज एस्टिमेटेड 12 लाख स्नेक बाइट डेथ पिछले 20 सालों के अंदर हुई है। तो ऑन एन एवरेज अगर मैं बात करूँ तो 60,000 लोगों की स्नेक बाइट से डेथ हो रही है। ओके, और इसमें से आधी स्नेक बाइट 50% जो काटने के केसेस हैं वो भी इंडिया के अंदर ही देखने को मिलते हैं। ओके, डेटा एनालिसिस करोगे तो मानसून पीरियड में ज़्यादा देखने को मिलती है। 70% जो डेथ होती है वो लो एल्टीट्यूड रूरल एरियाज में होती है, जैसे कि बिहार, झारखंड, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश, आंध्रा, तेलंगाना, राजस्थान, गुजरात, है ना। मैक्सिमम है उत्तर प्रदेश में, उसके बाद आंध्रा में, उसके बाद में बिहार के अंदर। 97% रूरल एरियाज में मिलते हैं क्योंकि आपको मालूम है स्नेक वहीं पर देखने को मिलते हैं। 60% मेल, 41% फीमेल, क्योंकि मेल जो है वो ज़्यादा बाहर की तरफ काम कर रहे होते हैं, है ना। लाइफ टाइम रिस्क की बात करें तो 250 में से एक बार, है ना, 250 में से एक इंस्टेंट ऐसा होता है कि कोई स्नेक बाइट से कोई पर्सन, एक इंडिविजुअल पर्सन मर सकता है, है ना, लाइफ टाइम के अंदर रिस्क है मतलब ये उसकी। ठीक है गाइज। और एनवेनोमेशन का मतलब ये होता है जब वेनम इंजेक्ट करता है कोई भी सांप अपने आप को बचाने के लिए। हमारे यहाँ पे मेजरली तीन प्रकार के सांप जो है वो ज़्यादातर देखने को मिलते हैं जो कि स्नेक बाइट करते हैं, एक रसल वाइपर्स, एक क्रेट्स और एक कोबराज, है ना। इनसे जो है वो मैक्सिमम जो है वो स्नेक बाइट और डेथ देखने को मिलती है। प्रॉब्लम अभी यहाँ क्या है, एक तो डब्ल्यू एच ओ ने भी जो इसको क्या किया है, स्नेक बाइट को है ना टॉप प्रायोरिटी में माना है अभी नेग्लेक्टेड ट्रॉपिकल डिजीज में से, कि इसको अभी इमीडिएटली हमें देखना चाहिए। तो इंडिया के अंदर जो है केसेस भी बहुत होते हैं, तो इसको हमने इमीडिएटली जो है वो ट्रॉपिकल डिजीजेस के नेग्लेक्टेड ट्रॉपिकल डिजीज में टॉप माना है। ज़रूरत क्या है कि स्नेक जो ये सेफ हार्वेस्ट प्रैक्टिस किया जाए। करने की क्या ज़रूरत है कि जब आप गांव में खेती बाड़ी करते हैं ना तो ग्लव्स यूज़ करो, रबर बोट्स यूज़ करो, है ना, रिचार्जेबल टॉर्चेज यूज़ करो रात को जा रहे हैं अगर। और स्नेक का डेटाबेस होना बहुत ज़रूरी है ताकि पता कर सके कि किस एरिया में कितने ज़्यादा जहरीले सांप अवेलेबल है। एंटी वेनम हमारे यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है, सांप काट जाता है, लोग लेके जाते हैं किसी बाबा के पास में, बाबा जो है वो कुछ कर नहीं पाते, लोग मर जाते हैं। हमारे यहाँ पे मिथ भी जो है वो बहुत ज़्यादा है, है ना, स्नेक को लेकर। ये भी एक बहुत बड़ा कारण है कि डॉक्टर के पास पहुँचने से पहले इंसान लुढ़क जाता है। दूसरी प्रॉब्लम ये है कि डॉक्टर के पास पहुँच भी जाए तो वहाँ पे दवाइयाँ नहीं मिलती है एंटी वेनम वाली, तो ये बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम है। हमें अभी तक सिर्फ चार ही जान सांप का जो है वो डाटा अवेलेबल है, बाकी इसके अलावा बारह और ऐसे स्नेक हैं जो कि इंसान को मार सकते हैं। हालांकि 99% जो डेथ होती है ना सांप के काटने से, वो आपके जहर की वजह से नहीं होती है, वो हार्ट, ये आपके क्या बोलते हैं, हार्ट अटैक से होती है, क्योंकि लोग इतने ज़्यादा डर जाते हैं उनका हार्ट फेल हो जाता है, ओके, ये भी एक, एक बहुत बड़ा कारण है कि लोग इतने डर जाते हैं ना, उस डर से लोगों की हार्ट फेल हो जाता है। 90% केस है ऐसे जिसके अंदर ये कारण होता है। बाकी वेनम जो है वो कुछ सांप का ही इतना ज़्यादा डेडली होता है, ज़्यादातर सांप जो होते हैं उनका इतना डेडली नहीं होता है, वो आप सही हो सकते हो, टाइम भी मिलता है अच्छा खासा। ओके, लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि हॉस्पिटल में हमारे यहाँ पे दवाइयाँ भी नहीं मिलती है, स्नेक वाला तो इतना कोई सीरियसली लेता ही नहीं है। लेकिन अगर आप नंबर देखोगे तो 60,000 डेथ होना ऑन एन एवरेज बहुत बड़ा नंबर है यार। इतने मतलब नेचुरल डिजास्टर में भी नहीं मरते इतने ज़्यादा, तो, तो हमें इसके ऊपर काम करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। ठीक है, ये देख सकते हो आप चार प्रकार के सांप है, वाइपर है एक तो, कोबरा हो गया, ये आपका कॉमन क्रेट हो गया, और एक आपका रसल वाइपर है। चार प्रकार के आपको मैक्सिमम देखने को मिलेंगे, है ना। करना क्या चाहिए, देखो कभी भी आपके आसपास जो है, एक तो ये ध्यान रखो कि कभी भी है ना चूहे कम हो, चूहे कम होंगे तो स्नेक कम आएंगे। ठीक है, पानी आसपास नहीं भरा हुआ रहना चाहिए क्योंकि पानी बार बार जो है वो सांप आके पीता है। ओके, शेल्टर्स जो है वो छोटे मोटे कचरा वचरा होता है ना, वो सब हटा के रखो क्योंकि सांप वहाँ पे अपना बिल बना लेते हैं, वहाँ पे रहते हैं, अपने आप को वार्म रखते हैं, है ना। पेड़ पौधे अगर हैं तो उनको क्लियर रखने की कोशिश करो, खड्डे वहाँ पे नहीं होने चाहिए। ये छोटी मोटी चीज़ें हैं जिससे आप स्नेक को दूर रख सकते हो। इसके अलावा हमारे यहाँ पे मिथ भी बहुत ज़्यादा है, है ना। लोग स्नेक को दूध पिलाने लगते हैं। आपको मालूम है ना, मिल्क कोई भी जाए, देखो स्नेक हो, कैट हो या फिर आपका डॉग हो, ये कभी भी दूध नहीं पीते हैं। आप दूध पिलाते हो बहुत, वो देख, वो मुझे मालूम है, लेकिन दूध नहीं पिलाना चाहिए। डेयरी प्रोडक्ट इनके लिए कभी भी अच्छे नहीं होते हैं इनकी बॉडी के लिए। इनको जो ईचिंग होती है स्नेक की, जो ये जानवरों को इन्फेक्शंस होते हैं, इसमें बहुत बड़ा रोल होता है डेयरी प्रोडक्ट का। इनका अपना अपना फूड होता है, तो अगर आप खिला रहे हो तो वो खिलाओ। आपको ये बिस्किट खिलाना, दूध पिलाना है कैट को, डॉग को, सांप को, ये प्रॉब्लम ये इसलिए पीते हैं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा भूखे होते हैं, समझ रहे हो। इनको कुछ मिलता नहीं है ना, जब ये बहुत ज़्यादा डिहाइड्रेशन की प्रॉब्लम होती है तब ये बेचारे मजबूरी में पीते हैं ये सब। बाकी इनका ये फूड नहीं है, इनको पिलाने से इनके लिए अच्छा नहीं, आप बुरा ही कर रहे होते हो क्योंकि इनकी बॉडी में प्रॉब्लम हो रही होती है डेयरी प्रोडक्ट से। समझ गए मेरी बात? तो ये सब कभी नहीं करना चाहिए। लोग अक्सर दूध पिलाते हुए नजर आते हैं सांप को, बेचारा इतना ज़्यादा उसको कई दिनों तक उसको विथआउट जो है वो वाटर रखा जाता है। जब नाग पंचमी आती है फिर उसके सामने दूध रखते हैं, तो वो बेचारा सांप क्या करता है, डिहाइड्रेशन से बचने के लिए दूध पीने लगता है। ओके, दूसरा ये कई सारे मिथ चलते हैं नाग नागिन वाले, सांप को है ना उसका पेड़ होता है, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। <laughs> समझ गए? ये सब बॉलीवुड का ड्रामा है जो कि क्रिएट किया गया है। जो सांप होते हैं, स्नेक होते हैं, ये नॉन सोशल होते हैं, नो नो मेमोरी होती इनके पास, ना तो कोई मेमोरी होती है ना ये सोशल होते हैं, समझ गए? <laughs> ये काट लेते हैं अगर इनको डेंजर लगेगा तो। सांप का कोई फूड नहीं होता इंसान। सांप के पास में पहला ऑप्शन होता है कि अगर अपने से 10 गुना ज़्यादा बड़ा, जो कि इंसान एक नॉर्मली होता है, वो देखता है तो सांप सबसे पहले भाग के अपनी जान बचाता है।
ओके, लेकिन उसकी आईसाइट वीक होती है तो वो भागने की जगह नहीं देख पाता, तो लास्ट ऑप्शन होता है उसके पास में काटने का, समझ गए। उसको मज़ा नहीं आता काटने में, लेकिन उसके पास लास्ट ऑप्शन होता है। अगर आप जगह नहीं दे रहे हो उसको जाने की, अगर आप छेड़ा-छाड़ी कर रहे हो, पत्थर फेंक रहे हो, तो वो उसको इतना ज़्यादा डर होता है, तब वो लास्ट रिसोर्ट के तौर पे काटने की कोशिश करता है, अटैक करने की कोशिश करता है। अदरवाइज वो डरता है इंसानों से बहुत ज़्यादा, कोई सा भी सांप हो। ओके, दूसरा ये होता है कि कई बार सांप ने बच्चे बच्चे दिए होते हैं अंडे, तो जो फीमेल स्नेक होती है वो उसको लेकर बहुत ज़्यादा वो होती है, उसको डिफेंस में अटैक कर देती है अगर आपका हाथ पैर वैर कहीं गलत जगह पे चल जाए, ये सब है। ठीक है, तो ये सब <laughs> ये स्नेक फ़ोटो खींच लेता है, ये सब चीज़ें <laughs> ठीक है। बहुत सारी बॉलीवुड में मूवीज़ बनती है ऐसे ही, गाँव के अंदर तो आज भी मानते हैं, है ना, सांप दे, सांप देवता करके लोग वो करने लगते हैं ध्यान, बहुत सारी चीज़ें होती हैं मतलब। ठीक है, लेकिन कभी सांप को मारना नहीं चाहिए, समझ रहे हो। अगर आप मार भी रहे हो तो वो भी आप इन्वायरमेंट के लिए गलत कर रहे हो। ओके, उनकी अपनी, उनको आप जगह दे दोगे वो निकल जाएगा, उसको आपको घर में रहने में काटने में कोई मज़ा नहीं आता। पेज नंबर 11 की बात करते हैं। यहाँ पे जो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं वो बात करेंगे, अगर आज मंडे है तो देश के जितने भी आर्कियोलॉजिकल आपके साइट्स हैं, चाहे कोई सी भी साइट हो देश के अंदर, जितनी भी हिस्टोरिकल साइट्स हैं, सारे जगह पे टिकट फ्री है। घूमना जाना चाहो तो घूम के आ सकते हो। ऐसा क्यों है? क्योंकि वर्ल्ड हेरिटेज डे है दोस्तों आज। तो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने देश की इन 3693 मॉन्यूमेंट्स के ऊपर फ्री एंट्री है जो कि रखी है। इंटरनेशनल वुमेन डे के ऊपर भी होती है, वर्ल्ड हेरिटेज वीक जो कि 19 नवंबर को होता है तब भी होती है, और वर्ल्ड हेरिटेज डे जो आज है आज भी होती है। समझ गए। थीम रखी गई है हेरिटेज एंड क्लाइमेट। हमारे देश में टोटल नियर बाय दुनिया में world UNESCO world heritage site कितनी है? 1100 के प्लस के आसपास है, जिसमें इटली के पास में मैक्सिमम है, इंडिया के पास में हमारे यहाँ पे कितनी साइट्स हैं? 40 साइट्स हमारे यहाँ पे। जयपुर था, उसके बाद में काकतीय रुद्रेश्वर टेम्पल को बनाया गया, रमप्पा टेम्पल तेलंगाना में, और लास्ट धोलावीरा साइट को इंक्लूड किया गया। ठीक है, आप देख सकते हैं इटली, चाइना के, इटली नंबर 1, चाइना, फिर जर्मनी, फ्रांस, स्पेन और इंडिया में 40 साइट है ऐसी। ओके, चलिए एएसआई की बात करें, 1861 में अलेक्जेंडर के द्वारा बनाया गया, दिल्ली में हेडक्वार्टर। अभी विद्यावती जी हैं जो कि इसकी हेड है। 1000 करोड़ का बजट होता है। ठीक है गाइज, आगे बात करते हैं पेज नंबर 14। यहाँ पे हम लोग बात करेंगे श्रीलंका। देख सकते हो आप, श्रीलंका ने 4 बिलियन डॉलर के आईएमएफ पैकेज से जो है वो पैकेज जो है वो लेने के लिए यहाँ पे बोला है। देखते हैं अभी कुछ दिनों के अंदर कितना पैसा इसको मिलता है। इंडिया ने दोस्तों कोरिया को हरा के थर्ड स्पॉट है जो कि हासिल कर लिया। किसके अंदर? ये भी Asia Oceania Billie Jean King Cup women tennis tournament है जो कि टर्की में कराया गया। बिली जेन किंग कप से आप याद कर सकते हो, एशिया ओशियाना ग्रुप का था हमने, ठीक है, टर्की को हरा के जो है यहाँ पे, कोरिया को हरा के जो है 2-1 से थर्ड स्पॉट है जो कि इसके अंदर हमने हासिल कर लिया। फाइनेंशियल एक्सप्रेस में कुछ खास नहीं है, एक चीज़ है जो कि एलआईसी को लेकर है। आपको मालूम ही है सरकार को पैसा कमाना है तो सरकार ने एलआईसी को कर दिया, आईपीओ लाने वाली है। पहले तो 5% 10% अलाउ था एफडीआई, अभी इसको 20% तक बढ़ा दिया गया है, यानी कि 20% विदेशी पैसा इन्वेस्टमेंट है जो कि इसके अंदर आ सकता है। आगे बात करते हैं एक्सट्रीम पावर्टी को लेकर। पिछले ग्या-, 2011 से 2019 के बीच में जो है ना हमारे देश में एक्सट्रीम पावर्टी जो है वो कम हो गई है। ओके, तो एक्सट्रीम पावर्टी का मतलब क्या होता है, पहले तो ये समझो एक्सट्रीम पावर्टी होती क्या है। अगर कोई पर्सन एक दिन में 145 रुपये से कम के ऊपर रह रहा है, है ना, अगर कोई भी पर्सन 145 यानी कि आप ये मान लो कितने हो गए पूरे महीने के, साढ़े चार हज़ार रुपये के आसपास। अगर कोई भी पर्सन एक महीने के अंदर साढ़े चार हज़ार रुपये से कम के अंदर अपना महीना निकाल रहा है तो उस आदमी को क्या बोला जाता है कि ये पर्सन एक एक्सट्रीम पावर्टी के अंदर रह रहा है। समझ गए मेरी बात? ठीक है, ये वर्ल्ड bank की डेफिनेशन है, है ना। तो हमने इसके अंदर 10.2% हमारे यहाँ पे लेवल पहुंच चुका है। एक्सट्रीम पावर्टी इंडिया में ड्रॉप हो गई है 10.2% प्री कोविड ईयर ऑफ 2019। तो पहले हम लोग कोविड से पहले की बात कर रहे हैं, 2011 से 2019 की बात कर रहे हैं। तो 10.2% हमारे यानी कि देश की आप ये मान सकते हो 14 करोड़ से लेकर 20 करोड़ की जनता तो साढ़े चार हज़ार रुपये पर मंथ से भी कम के अंदर अपने गुजारा कर रही है। समझ रहे हो, इतना गरीबी है। और ये तो हम एक्सट्रीम पावर्टी की बात कर रहे हैं, पावर्टी की तो बात ही नहीं कर रहे। पावर्टी का लेवल करोगे तो ये 30-40% के आसपास पहुंच जाएगा। पावर्टी के अंदर 150 रुपये से बढ़ाकर आपके दो सौ ढाई सौ रुपये के आसपास पहुंचा दिया जाता है नंबर, ठीक है। जिसके अंदर तो पावर्टी लेवल रूरल और अर्बन एरिया के अंदर डिक्लाइन हो गई है, 14.7 है रूरल एरिया में, अर्बन में 7.9% पॉइंट है 2011 से 2019 के बीच में, ठीक है। चलिए, और यहाँ पे जो वैसे कंट्रीब्यूशन जो है वो 2011 से 2015 तक के अंदर ही बताया गया, 15 से 19 तक का यहाँ पे आप देख सकते हो द पेपर ने जो है वो ऑब्जर्व किया कि जो कंजप्शन इनइक्वालिटी है, है ना, वो 2011 से कम हो गई है, लेकिन 2015 से 19 के बीच में कोई ज़्यादा ही चेंज नहीं, थोड़े से चेंज आए, मतलब ये भी इसके अंदर यहाँ पे लिखा गया है। तो अगर आप इसको 2019 को 2015 भी लिख लोगे ना तो भी चलेगा, मतलब। तो ये 4 साल 2014 से 15 के बीच में कोई बेरली थोड़ा बहुत चेंज आया, बाकी मेजर चेंज 2011 से 15 के बीच में देखने को मिला है, ठीक है। नंबर आपको ध्यान रखने हैं कितना अभी है प्रेजेंट के अंदर, ठीक है। डिक्लाइन होके 14.7 और 7.9% पहुंच गया है, ठीक है, ये डिक्लाइन होके तो अभी 11.6 तो है रूरल एरियाज में 2019 में, और अर्बन में 6.3 है। ये नीचे वाला नंबर याद करो, ज़्यादा बेटर रहेगा। 11.6% रूरल एरिया में एक्सट्रीम पावर्टी और 6.3% अर्बन इंडिया के अंदर, ओके। चलिए आगे बात करते हैं जनसत्ता। जनसत्ता के बारे में बात करें, एक बच्चा बोल रहा है कि सर अदर कंट्रीज में बोला जाता है कि India is a poor country. यार देखो, रियलिटी सुन के आपको अच्छा नहीं लगेगा, लेकिन बता देता हूँ कि इंडिया के जो टॉप 10 जो रिचेस्ट लोग हैं, They are poor than US के टॉप टेन पुअरेस्ट से भी। जो टॉप टेन परसेंट की बात कर रहा हूँ, जो टॉप टेन अपने जो रिचेस्ट लोग हैं ना इंडिया में, वो यूएस के दस परसेंट पुअर से भी ज़्यादा पुअर है। सुन के आपको अजीब लगेगा लेकिन ये डाटा ही है, ठीक है। फॉरेन के अंदर जो किसान होता है ना, वो किसान भी मर्सिडीज चलाता है। हमारे यहाँ पे मर्सिडीज देख लो, मतलब कितने लोग चलाते हैं, ठीक है। तो दो तरीके के इंडिया नज़र आते हैं, एक शाइनिंग इंडिया और एक जो अपना जो है ना, एक अपना अलग जो रूरल इंडिया, जिसके अंदर सत्तर परसेंट ग्रामीण भारत है और ग्रामीण भारत की आपको कंडीशन मालूम ही है। चलिए ठीक है, ज़रूरी यही है कि हम लोग इम्प्रोवाइज़ करें, फार्मर की इनकम को बढ़ाएं, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग में इम्प्रोवाइज़ करें, ये सब चीज़ें। आगे बात करते हैं जनसत्ता की, कुछ खास जनसत्ता में नहीं है। ब्लैक सी और रशिया के बारे में बात करेंगे। देखो यहाँ पे एक क्या इशू है, ब्लैक सी जो है ना, ये रशिया का एक बहुत ही डोमिनेट पार्ट है, क्योंकि इससे उसको कंट्रोल करने की पावर मिलती है सारे के सारे यूरोपियन कंट्रीज़ को आसपास के। दिख रहा है आपको, रोमानिया, मल्दोवा, बुल्गारिया, टर्की, इन सबको। ओके, अभी क्या हो गया कि ब्लैक सी के अंदर है ना, यूक्रेन ने है ना रशिया का एक शिप जो है वो उड़ा दिया, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट शिप था। अभी ब्लैक सी के अंदर रशिया ने पहले तो क्रीमिया को कब्जे में ले लिया, अभी इधर वाले एरिया को भी ले रखा है। अभी वो इधर वाले एरिया को कब्जे में लेने की कोशिश कर रहा था, लेकिन वो नहीं कर पाया है, क्योंकि इनकी एक वॉरशिप का नाम था मॉस्कवा। कुछ दिन पहले पढ़ाया भी था शायद मैंने अभी आपको एक दो दिन पहले इसके बारे में। तो ये वॉरशिप यूक्रेन ने रशिया की उड़ा दी। इससे कुछ दिन पहले एक और उड़ाई थी रशिया की। हालांकि रशिया ने बोला कि वहाँ पे आग लग गई है, उसकी वजह से ऐसा हुआ है, यूक्रेन ने हमारी शिप नहीं उड़ाई है, लेकिन दोनों की दोनों में से कोई भी रियलिटी है जो कि हो सकती है। तो ब्लैक सी जो है वो यूक्रेन से बॉर्डर में है, Russia, Georgia, Turkey, Bulgaria, Romania, ये सारे कंट्रीज के बॉर्डर में। ये सवाल आपसे पेपर में पूछेंगे ब्लैक सी को लेकर, तो ध्यान रखिएगा, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पेपर में पूछेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो टर्की स्ट्रेट है यहाँ पे, ये सी ऑफ अजोव है, ये क्रीमिया को कब्जे में ले रखा है। ये देखो रशिया ने जॉर्जिया से भी ये वाला एरिया कब्जे में ले लिया था। तो ब्लैक सी के अंदर इसका डोमिनेट बहुत ही ज़रूरी है। दूसरी बात ये कि ब्लैक सी से ये क्या करता है, एक्सपोर्ट भी करता है अपने ऑयल को यूरोप के अंदर, तो ये भी इसके लिए बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो स्ट्रेटेजिकली जो है बात करूँ तो ब्लैक सी जो है वो रशिया के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वहाँ पे इसका शिप उड़ना एक बहुत ही डेंजरस कंडीशन है जो कि मानी जाती है। गेटवे है मेडिटेरियन के लिए और नाटो के लिए भी एक तरीके से बफर जोन का काम करता है, है ना। चलो आगे बात करते हैं, इसके अलावा तो कुछ खास यहाँ पे नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट है बर्नर डेलिनी बेस्ट्रियन कॉमेट को लेकर। देखो रिसेंटली नासा के साइंटिस्ट ने है ना हबल स्कोप टेलीस्कोप से कंफर्म किया है कि ये जो बर्नार्डेनली बर्नस्टीन जो धूमकेतु है, जो कॉमेट है, ये लार्जेस्ट आइस कॉमेट है जो कि एस्ट्रोनॉमर्स ने देखा है। सबसे बड़ा आइस का कॉमेट है। कॉमेट क्या होते हैं, जो कि सन के चारों तरफ चक्कर लगाते रहते हैं, आइसी होते हैं, पास में आते हैं तो जल जाते हैं, समझ गए। इसको नाम दिया गया है सी दो सौ चौदह U N two seventy one.
इसका डायमीटर देखिए 130 किलोमीटर का है, यानी कि काफ़ी बड़ा है। तो सबसे बड़ा अगर आपसे पूछे आईसी कॉमेट कौन सा है, धूमकेतु कौन सा है, तो आप ये बर्नाडेलिनी बर्नस्टीन धूमकेतु का नाम दे सकते हैं। नासा ने बताया है, हबल स्पेस टेलीस्कोप से हमने पता किया है। हबल स्पेस टेलीस्कोप 1990 में लॉन्च किया गया था, सबसे बड़ा है। एक साइंटिस्ट है हबल, उनके नाम पे इसको रखा गया है। स्पेस बेस्ड ऑब्जर्वेटरी है, मून, प्लूटो, जुपिटर तक की ये पूरी जानकारी आपको अवेलेबल करवाता है। थर्टी साल जो है इसकी लाइफ टाइम थी, अब इसको चेंज करने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक है, कॉमेट्स जो है वो डिस्कवर करे गए, एक एस्ट्रोनॉमर है पेड्रो बर्नस्टेली और बेंस्टीन, इनके द्वारा ही चिली के अंदर जो है इसको ऑब्जर्व किया गया, इसलिए इनके नाम पर रखा गया। पहली बार 2010 में इसको देखा गया था, उसके बाद में हम लोग इसके ऊपर स्टडी कर रहे थे। ओके, एक ओट क्लाउड होते हैं, ये जो क्लाउड है ये आपके सोलर सिस्टम से बाहर होते हैं, वहाँ से ही इसका ओरिजिनेशन है जो कि हुआ है। ठीक है, ये डस्ट हो गया, आइस हो गया, इससे बने हुए होते हैं। पहली बार 1000 बीसी में एक एस्ट्रोलॉजर ने कॉमेट के बारे में जानकारी दी थी, है ना। ये जैसे ही सन के पास में आते हैं ये बिल्कुल जल जाते हैं। ओके, मिलियंस ऑफ कॉमेट्स आपको सन के आसपास देखने को मिलते हैं। अभी तक हम लोग साढ़े तीन हज़ार के बारे में तो पता कर चुके हैं। लाइफ इनकी ज़्यादा शॉर्ट होती है, वैसे 200 साल के आसपास है, जो कि ये सन के आसपास पहुंच जाते हैं और जल जाते हैं। कूपर बेल्ट जो है हमारे सोलर सिस्टम के बाहर, वहाँ पर भी ये देखने को मिलते हैं, है ना, जिसमें सबसे फेमस जो है वो हेले कॉमेट के बारे में आप सभी को मालूम ही होगा, जो कि हर 76 साल के अंदर हम लोग देख लेते हैं। अब 262 के अंदर हमें देखने को मिलेगा। ये देखिए, ये कूपर बेल्ट है जो कि बिल्कुल आउटसाइड आपके सोलर सिस्टम के, ये आपकी अर्थ हो गई, सन हो गए, और ये आपका क्लाउड वाला है, कूपर बेल्ट के भी बाहर वाला एरिया, यहाँ से इसकी शुरुआत है जो कि होती है। कई बार पेपर में आपसे फ़र्क भी पूछते हैं कि कॉमेट क्या होते हैं। देखो कॉमेट तो बिल्कुल अलग है, आइस बॉडी है, है ना, गैस रिलीज कर जाती है क्योंकि सन के पास में वो पहुंच जाती है। ये तो बिल्कुल अलग रख दो इसको, तो इसकी तो डेफिनेशन ही बिल्कुल अलग हो गई। अब कंफ्यूज करती है एस्ट्रॉइड, मेट्रॉइड, मीटियोर और मेट्रॉइड के बारे में। ये जो चार पॉइंट है ना, ये आपको कंफ्यूज करते हैं। सबसे बड़ा होता है, सबसे बड़ी डैडी होते हैं इसके अंदर एस्ट्रॉइड। आप इस तरीके से याद करो, ए सबसे पहले आता है आपके अल्फ़ाबेट में, तो ए एस्ट्रॉइड सबसे बड़ी रॉकी बॉडी होती है जो कि प्लेनेट से छोटी होती है, और ये हमारे अर्थ और बाकी प्लेनेट के साथ में घूमती रहती है, एस्ट्रॉइड। ओके, हमारे अर्थ के ऊपर सबसे पहले लाइफ जो है आयरन, वाटर, ये सब एस्ट्रॉइड के टकराने की वजह से आया था हमारे अर्थ के ऊपर, ठीक है। और फिर वहीं से मरीन एनिमल बने, फिर वो ग्राउंड के ऊपर एनिमल आ गए, फिर वहाँ से ह्यूमन बना, इस तरीके से चला। तो सबसे बड़े एस्ट्रॉइड, एस्ट्रॉइड को अगर मैं छोटा कर दूँ, टुकड़ों में कर दूँ, तो मीटरॉइड बना दूंगा। क्या बन जाएगा? मीटरॉइड। ओके, तो सबसे पहले तो हो गया एस्ट्रॉइड, उसके बाद में हो गया आपका मीटरॉइड, तो मैं आर ओ I D लिख रहा हूँ। उसके बाद में क्या होगा कि जब ये मीटरॉइड हमारे अर्थ के एटमॉस्फेयर में आ जाएगा तो एटमॉस्फेयर में आने के बाद में क्या होगा, इसके पीछे आग लग जाएगी क्योंकि यहाँ पे ऑक्सीजन भी है, तो ये मीटियोर बन जाएगा, ओ आर मीटियोर। और जब ये हमारे अर्थ के ऊपर गिर जाएगा तो हम उसको मीटोराइट कहेंगे, आर I T E last में इसके लगाएंगे। इस तरीके से इसकी डेफिनेशन होती है, समझ गए। यानी कि कॉमेट तो आपका हो गया बिल्कुल ही अलग, ये तो बिल्कुल आइस वाला हो गया। एस्ट्रॉयड हो गया आपका सबसे बड़ा वाला, उसके बाद इसका थोड़ा छोटा पीसेस जो होंगे वो बनेंगे आपके मीटियोरॉइड, इसको आर ओ I T से मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूँ। फिर आएगा आपका ओ आर मीटियोर जो हमारे एटमॉस्फेयर में आएगा, और लास्ट में जब ये हमारे अर्थ, हमारे प्लेन पे गिर जाएगा, हमारे सरफेस पे आ जाएगा, तो हम इसको आर I T meteoroid हम इसको कहेंगे। इस तरीके से याद कर लो, बहुत ही सिंपल है, ठीक है। चलिए करंट अफेयर शॉर्ट्स की बात करें, आईआईटी गुवाहाटी ने कोलैबोरेशन किया एनटीपीसी के साथ में ताकि एनर्जी एफिशिएंट टेक है जो कि बना सके, है ना। नेक्स्ट है पुडुचेरी के एलजी ने इनॉग्रेट किया बीच फेस्टिवल पौंडी 2022 पौंडीचेरी के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट है फिनो पेमेंट bank जो है वो 12% स्टेक बाय करेगा पे स्प्रिट प्राइवेट लिमिटेड के अंदर। उड़ीसा के सीएम ने 2023 के मेन हॉकी वर्ल्ड कप का लोगो अनवील किया, भुवनेश्वर के अंदर ही होगा ये, और उड़ीसा पहली सिटी बन गई जो उसने दो बार कॉन्जिक्यूटिवली जो है वर्ल्ड कप करवाया हॉकी का। प्रभात को मेलकॉम अवार्ड है जो कि मिला है एज ए सोशल साइंटिस्ट के तौर पे। तो आज के दिन इतिहास में कुछ खास नहीं है। वोकेबलरीज की बात करें, कंडोन का मतलब होता है किसी को माफ़ करना, रूइंग का मतलब होता है रिग्रेट करना, स्टीर का मतलब गाइड करना, माउंट का मतलब चढ़ना, बिल्ड करना, मार्क्यू का मतलब एक टेंट जो इस तरीके से होते हैं, या कोई भी जो बहुत ही अमेजिंग प्लेयर्स होते हैं, बड़े प्लेयर्स होते हैं, बड़ी चीज़ होती है, उसको मार्क्यू कहते हैं, ठीक है। फन फैक्ट की बात करें तो ये आपके साइंस की कुछ बकेट लिस्ट है जो कि अगर आप साइंस लवर है तो ये कुछ चीज़ें आपको हमेशा अपनी लाइफ में करनी चाहिए, देखनी चाहिए। ओके, तो ये छह चीज़ें जो है वो हमेशा देखिएगा अगर आप साइंस के स्टूडेंट हैं या साइंस पसंद करते हैं तो। एक प्लानिटोरियम ज़रूर विजिट करिएगा, बहुत अच्छा लगेगा। नॉर्दर्न लाइट्स, सदर्न लाइट्स ये अपनी ज़िंदगी में कभी ना कभी देखने की कोशिश करिएगा, ठीक है। और है ना, टेलीस्कोप से कभी कुछ देखने की कोशिश करना, स्पेस के अंदर बहुत मज़ा आएगा। डायनासोर म्यूजियम देखना, ठीक है, लाइव रॉकेट लॉन्च कभी देखने की कोशिश करना, और स्टार गेजिंग देखना। डार्क के अंदर जो है ना, कभी जैसलमेर जाना डून्स के अंदर और वहाँ पे देखना, आपको पूरा स्पेस जो है वो नज़र आएगा कुछ इस तरीके का, आपको इतने सारे स्टार्स एकदम गैलेक्सी टाइप, बहुत अमेजिंग लगेगा आपको, बहुत अलग ही एक्सपीरियंस होगा आपका, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें में से जो भी आपके टाइम के हिसाब से, जो भी आपके पैसों के हिसाब से आप कर सकते हो, करने की कोशिश ज़रूर करना, ठीक है। चलिए इसके अलावा अनअकैडमी के बारे में बात करें, ऐप डाउनलोड करो, मोबाइल नंबर लिखिए, गोल सेलेक्ट करिए, यहाँ पे आपका जो भी एग्जाम का गोल है 40 प्लस एग्जाम में से प्लस में जाइए, गेट सब्सक्रिप्शन पे 12 या 24 मंथ पे, और नीचे की तरफ बी एच यू टेन है जो कि आप लगा सकते हैं।
ठीक है गाइज, एक बच्चे की एजुकेशन आप smile for society dot O R G की वेबसाइट पर जाके एक हैप्पीनेस सब्सक्रिप्शन लेकर कर सकते हैं पाँच सौ रुपये पर मंथ में। आपको रिपोर्ट कार्ड, उसके बच्चे की अटेंडेंस, फी रिसीट सब कुछ आपको मिलता रहेगा। आज का पहला सवाल है, आपको पेयर करना है इनमें से कौन सी सी कौन से कंट्री के साथ में है। अगला सवाल, इंक्लूसिव गवर्नेंस का मतलब क्या होता है, क्या क्या इंक्लूड होता है उसमें, ये आपको बताना है। टर्की किसके बीच में लोकेटेड है, एस्ट्रॉयड और कॉमेट के बीच में फ़र्क क्या है, ये आपको बताना है। तो ये था आज का आपका इंपॉर्टेंट सेशन। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिए। Thank you everyone, good bye.